गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम DCM का पेपर डिस्कशन करने जा रहे हैं JEE का, ठीक है। तो देखिए बेटा, प्रॉब्लम नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है, in which of the following octet rule is not followed. Problem ये कह रहा है कि ये जो compound दे रखे इसके अंदर कौन किसमें ऑक्टेट रूल फॉलो नहीं होगा, ठीक है ना। तो पहला प्रॉब्लम देखिए, B C L two as monomer, B C L two monomer के फॉर्म में हो तब किस फॉर्म में होगा, तो आप इसका स्ट्रक्चर बनाओगे, आप इस तरीके से स्ट्रक्चर बना दोगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना आ रहा है बी के पास, दो और दो चार। ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए कितने चाहिए, आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो दो और दो चार आ रहे हैं, तो चार होने का मतलब क्या हुआ, इसका ऑक्टेट क्या है, इनकम्प्लीट है। तो पहला वाला जो है वो अष्टक के नियम की पालना नहीं करेगा। सेकंड देखिए, B E C L two in dimer, dimer की फॉर्म में आप स्ट्रक्चर बनाओगे तो आपके पास क्या होगा, B E C L two, ये वाला इसको इलेक्ट्रॉन कोऑर्डिनेट बॉन्ड देगा, ये भी इसको इलेक्ट्रॉन पेयर देगा बी को। तो यहाँ पे बी के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होंगे दो दो चार दो छः, छः इलेक्ट्रॉन होने का मतलब क्या हुआ कि इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, तो इसका मतलब इसमें भी ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होगा। सेम अगर बी सी एल टू को POLYMER की फॉर्म में लो, तो जब भी आप POLYMER की फॉर्म में लोगे तो यहाँ से आपके पास क्या आएगा, B C L two, B C L two और ले लीजिए, ठीक है ना। ये इसको इलेक्ट्रॉन पेयर दे देगा, सेम ये इसको इलेक्ट्रॉन पेयर देगा बी को, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पेयर और यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन पेयर देगा। अब इस बी को देखिए, यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना आ रहे हैं, दो दो चार दो छह दो आठ, तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आठ आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये ऑक्टेट की नियम की पालना करेगा। तो ये वाला जो है ऑक्टेट के नियम की पालना करेगा, ये आंसर में नहीं होगा। आगे देखिए A L two M E six दे रखा है, तो A L two M E six ये वाला स्ट्रक्चर जो है बी टू एस सिक्स जैसा स्ट्रक्चर है। तो अगर मैं इसके स्ट्रक्चर की अगर बात करूं तो यहाँ पे तीन सी एस थ्री है, A L, A L C L, A L C S three का होल थ्राइस का स्ट्रक्चर बनाता हूं तो ये वाला बन जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे सी एच थ्री आ जाएगा, ठीक है ना। अगर दूसरा वाला लेता हूँ ए एल, यहाँ पे सी एस थ्री है, ठीक है ना, और यहाँ पे भी आपके पास क्या दे रखा है सी एस थ्री, और यहाँ पे भी आपके पास क्या है सी एस थ्री। अब देखो इसके पास वैकेंट पी ऑर्बिटल है, तो ये वाला वैकेंट पी ऑर्बिटल कार्बन के साथ क्या करेगा, ओवरलैप करेगा, ठीक है ना। तो कार्बन के साथ ओवरलैप करेगा, सेम इसमें भी यहाँ पे कार्बन के साथ ओवरलैप करेगा, तो एक तरह से बनाना बॉन्ड बन जाएगा बी टू एस सिक्स जैसा केस में। तो यहाँ पे ए एल के पास टोटल दो दो चार दो छह, और यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन जो है वो दोनों तरफ पार्टिसिपेट करेंगे, और दोनों तरफ पार्ट, दोनों एल की तरफ पार्टिसिपेट करेंगे, तो इसका मतलब इसके हिस्सेदारी में एक इलेक्ट्रॉन होगा, तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सात ही आएंगे। तो मतलब ये वाला जो होगा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा। एल इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होने का मतलब क्या है, ये ऑक्टेट के नियम की पालना नहीं करेगा, तो ये वाला जो है वो ऑक्टेट रूल को फॉलो नहीं करेगा। तो ऐसा जो ऑप्शन जो आ रहा है वन सेकेंड एंड फोर्थ, वो किसमें आ रहा है, ऑप्शन नंबर सेकंड के अंदर आ रहा है, इसलिए आंसर आपका कौन सा होगा, सेकंड वाला हो जाएगा, ठीक है बेटा। चलो नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट देखिए, अब देखिए प्रॉब्लम क्या कह रहा है, जरा ध्यान दीजिए। प्रॉब्लम ये कह रहा है कि आयनिक बॉन्ड एग्जिस्टिंग, किसमें आयनिक बॉन्ड एग्जिस्ट करेगा? तो देखो ए एल एफ थ्री है, ध्यान दीजिए, A L F three, A L C L three, A L B R three and A L I three, ठीक है ना। इन अगर तीनों की अगर बात करें तो ये वाला जो होता है वो बेसिकली आपके पास क्या होते हैं, कोवलेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि C L minus B R minus I minus का पोलराइजेशन क्या होगा, ज्यादा होगा, इस वजह से ये वाला क्या होगा, कोवलेंट होगा। जबकि ए एल एफ थ्री जो है वो क्या होगा, आयनिक फॉर्म में प्रेजेंट होगा। तो ये वाला ध्यान रखें आयनिक होता है। A L C L three क्या होता है, कोवलेंट होता है। अच्छा, B C L two, B के सभी B E C L two है, B E B R two है and B E I two plus साथ में आपके पास बी ई एफ टू, ये चारों के चारों आपके पास क्या होंगे, कोवलेंट होंगे। यहाँ पे ये ध्यान दीजिए, बेरिलियम के जितने भी तीनों चारों हैलाइड जो है वो बेसिकली आपके पास क्या होते हैं, कोवलेंट होते। तो बी सी एल टू जो होगा वो बेसिकली क्या होगा, कोवलेंट। और एल आई आई ये सेम एनसीईआरटी में दे रखा है, आई माइनस की साइज बड़ी होने के कारण एल आई आई जो होता है वो बेसिकली आपके पास क्या होता है, कोवलेंट कैरेक्टर ज्यादा रखता है, इस वजह से एसीटोन या फिर नॉन पोलर सॉल्वेंट के अंदर क्या हो जाता है, डिजोल्व हो जाता है। तो इसमें आपके पास पूछा गया कि आयनिक बंध के अस्तित्व में कौन होता है, आपके पास कौन सा होगा, एल एफ थ्री हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए। अगला problem, which of the following odd is odd electron species. इसमें आपको बताना है कौन सी स्पीसीज जो है वो ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है। ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज का मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है वो कितने होने चाहिए, ऑड इलेक्ट्रॉन में होने चाहिए। तो जैसे एच टू प्लस दे रखा है, तो अगर मैं H2 लेता तो इसके पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, दो होते। एक H के पास नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और या फिर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं एक, तो जाहिर सी बात है H2 H2 की फॉर्म में रहेगा तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने रहेंगे आपके पास, दो। लेकिन प्लस का साइन आ रहा है, प्लस का साइन आने का मतलब क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन कम होगा, तो दो में से एक गया कितना होगा, एक। तो इसके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक है, इसके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दो है। H2 minus के पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने, तीन। हीलियम के पास एक, हीलियम के पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दो होते हैं, तो दो दोनों कितना होगा, चार। अब आपको पूछा गया क्या है, odd electron species, odd electron species कौन सी आ रही है, तो ये वाली आ रही है, एक आपके पास कौन सी आ रही है, ये वाली, तो वन एंड थर्ड आ जाएगा, तो इसका ऑप्शन सेकंड आंसर हो जाएगा। ठीक है बेटा, चलो नेक्स्ट चलिए अगला प्रॉब्लम देखिए बेटा। अगला प्रॉब्लम क्या कह रहा है कि in which of the following super octet molecule, ठीक है ना, प्रॉब्लम यहाँ पे क्या कह रहा है, super octet. Super octet molecule का मतलब क्या होगा, जिसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या होना चाहिए, एट से ज्यादा पजेस करना चाहिए। PCl3 है तो PCl3 का अगर आप स्ट्रक्चर बनाओगे तो यहाँ पे Cl Cl Cl, तो फॉस्फोरस के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना आ रहा है, दो दो चार दो छह और दो आठ। इसका मतलब ये ऑक्टेट को फॉलो कर रहा है, मतलब सुपर ऑक्टेट मॉलिक्यूल नहीं है। PCl5 के स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो PCl5 का स्ट्रक्चर जो होगा वो बेसिकली ट्राइगोनल बाई पिरामिडल स्ट्रक्चर होगा। इस फॉस्फोरस पर टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है दो दो चार दो छह दो आठ और दस, दस का मतलब टेन इलेक्ट्रॉन है, और टेन इलेक्ट्रॉन होने का मतलब क्या हुआ कि ऑक्टेट से ज्यादा इलेक्ट्रॉन प्रोजेस कर रहा है, इस वजह से ये वाला क्या होगा, सुपर ऑक्टेट मॉलिक्यूल होगा। CO3 minus two का स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो CO3 minus two का स्ट्रक्चर इस तरीके से होगा, ठीक है ना। तो कार्बन के पास दो दो चार दो छह दो आठ, आठ इलेक्ट्रॉन रख रहा है और एक इलेक्ट्रॉन, तो इसका मतलब ये ऑक्टेट को फॉलो करेगा, सुपर ऑक्टेट मॉलिक्यूल नहीं होगा। सेम केस ICl के अंदर बात करें तो ICl के पास, आई के पास देखो जरा ध्यान दे, आई के पास दो दो चार दो छह दो आठ, आठ इलेक्ट्रॉन है। एट इलेक्ट्रॉन होने का मतलब क्या है कि ये वाला जो है ऑक्टेट को फॉलो कर रहा है, ऑक्टेट से ज्यादा इलेक्ट्रॉन प्रोजेस नहीं कर रहा है, और अगर ऑक्टेट से ज्यादा इलेक्ट्रॉन प्रोजेस नहीं कर रहा है तो इसका मतलब ये वाला सुपर ऑक्टेट मॉलिक्यूल नहीं होगा। इसका आंसर जो होगा बेटा कौन सा आएगा, सेकंड वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखिए, नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए, आपको पूछा गया क्या है, the correct order of ionic radius. आपको बताना है आयनिक रेडियस का ऑर्डर बताना है, ठीक है ना। अब देखिए यहां पे आपके पास टी आई प्लस फोर और एम एन प्लस सेवन दे रखा है, ठीक है ना। तो एम एन प्लस सेवन है यहाँ पे, जरा ध्यान दें। तो जाहिर सी बात है एम एन प्लस सेवन होगा तो इसका मतलब यहाँ पे पॉजिटिव में चार्ज ज्यादा है, और पॉजिटिव में चार्ज जब भी ज्यादा होता है तो आयनिक रेडियस क्या होती है, कम होती है, ठीक है ना। तो ये वाला गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें इसकी दे रखा है, जबकि होगी किसकी, टी आई प्लस फोर की आयनिक रेडियस ज्यादा होगी। सी एल माइनस और एफ माइनस में टॉप टू बॉटम जाओगे तो साइज क्या होती है, बढ़ती है, तो साइज बढ़ेगी तो आयनिक रेडियस भी बढ़ेगी, लेकिन इसमें उल्टा दे रखा है तो ये भी आंसर नहीं होगा। K plus and C L minus में, ठीक है ना। तो अगर मैं बात करूं K plus and C L minus के अंदर, ध्यान दें K plus and C L minus एक दूसरे की क्या आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है, और अगर आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है तो इसका मतलब क्या हुआ, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज में जिसपे नेगेटिव चार्ज ज्यादा होगा उसकी charge density, electron charge density ज्यादा होगी, तो इसका मतलब रिपल्सन ज्यादा होगा, इसका मतलब क्या होगा, सी एल माइनस का साइज क्या होगा, के प्लस के मुकाबले में क्या होगा, ज्यादा। तो सेम इसमें भी उल्टा दे रखा है। और यहाँ पे अगर बात करें P plus three and P plus five में, जब भी पॉजिटिव में चार्ज ज्यादा हो तो इसका मतलब क्या होगा, साइज कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, साइज स्मॉल हो जाएगी, और साइज स्मॉल हो जाएगी तो इसका मतलब P plus three की साइज जो है वो P plus five के मुकाबले में ज्यादा होगी, तो ये वाला ऑर्डर आपके पास क्या होगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर बेटा क्या आएगा, फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलिए, अगला प्रॉब्लम आपको क्या पूछा है, correct decreasing order of atomic radius among the following species. यहां पे स्पीसीज दे रखी, इस स्पीसीज में आपको बताना है कि इसका आयनिक रेडियस का ऑर्डर क्या आएगा, ठीक है ना। तो सेम केस ये सभी स्पीसीज जो है वो आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है, और आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज में नेगेटिव चार्ज जिस पे ज्यादा होता है उसका मतलब क्या होगा, उसकी आयनिक रेडियस ज्यादा होगी। तो एस माइनस टू की आयनिक रेडियस ज्यादा होगी as compare to C L minus. Next आपके पास क्या आएगा, के प्लस, उसके बाद में आपके पास क्या आएगा, सी ए प्लस टू, ठीक है। तो ऐसा जो ऑर्डर मैच कर रहा है वो आपके पास किस में मैच कर रहा है, ये आपके पास थर्ड में मैच कर रहा है, इसलिए आपका आंसर कौन सा बड़ा थर्ड वाला आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलिए अगला problem, which of the following is highest negative electron gain enthalpy, ठीक है ना। देखो highest negative electron gain enthalpy का मतलब क्या हुआ कि इलेक्ट्रॉन आइसोलेटेड गैसेस एटम में जब इलेक्ट्रॉन को आप ऐड कर रहे हो उस दौरान एनर्जी आपके पास क्या होनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा रिमूव होनी चाहिए, ठीक है ना। अब यहाँ पे अगर एक पर्टिकुलर पीरियड की अगर बात करें, उस पर्टिकुलर पीरियड के अंदर क्या होता है, highest electron negative gain enthalpy जो होती है वो किसकी होती है, बेसिकली आपके पास हेलोजन्स की होती है, ठीक है ना। और हेलोजन्स का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होता है एस टू पी फाइव होता है, और एस टू पी फाइव आपके पास किस में आ रहा है, सी में आ रहा है। इस वजह से आपके पास हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी जो आएगी सी की आएगी, तो आंसर आपका थर्ड वाला आ जाएगा। आगे देखिए next problem, which of the following species has the negative electron gain enthalpy, has the negative electron gain enthalpy. Negative का मतलब इलेक्ट्रॉन को जब ऐड कर रहे हो तो उस दौरान एनर्जी आपके पास क्या होनी चाहिए, रिलीज होनी चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन में एफ माइनस दे रखा है, और जब ऑलरेडी आपके पास एफ माइनस दे रखा है, एफ माइनस माइनस में इलेक्ट्रॉन को जोड़ना मुश्किल होता है, ठीक है ना, क्योंकि ऑलरेडी माइनस है, इलेक्ट्रॉन जोड़ोगे तो इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्सन होगा, और अगर इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन में रिपल्सन होगा तो इसका मतलब क्या होगा, वहां पे आपको एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी। तो आपको पूछा गया नेगेटिव इलेक्ट्रॉन गेन, तो इसमें नेगेटिव आएगी नहीं कि पॉजिटिव आएगी, तो ये वाला ऑप्शन नहीं होगा। ओ माइनस वन की अगर बात करें उसमें भी नहीं होगा, ठीक है ना, क्योंकि O minus one and F minus में नेगेटिव में इलेक्ट्रॉन को जोड़ना मुश्किल होता है, इस वजह से नेगेटिव में इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी नहीं आएगी। बात करते हैं नियॉन एंड ऑक्सीजन की, ठीक है ना। ये वाला नोबल गैस है, ऑलरेडी स्टेबल है, जो ऑलरेडी स्टेबल होगा तो इसमें इसका मतलब क्या होगा, इलेक्ट्रॉन को गेन नहीं कर पाएगा और इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा, इसका मतलब क्या होगा, नेगेटिव इजीली एक्सेप्ट कौन करेगा, ऑक्सीजन करेगा। इस वजह से इसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की वैल्यू आपके पास क्या आएगी, नेगेटिव में आ जाएगी, ठीक है। तो इसका आंसर सेकंड आ जाएगा बेटा। नेक्स्ट चलिए अगला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, the ionic radius of chromium is minimum in which of the following compound. आपको बताना है कि इस कंपाउंड के अंदर आयनिक रेडियस मिनिमम किसकी होगी, ठीक है ना। तो पहले हम क्या करते हैं, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल दें। इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आएगी, प्लस थ्री आएगी। इसकी भी आपके पास कितनी आएगी, प्लस थ्री, यहाँ पे प्लस थ्री आएगी और यहाँ पे आपके पास कितनी आएगी, प्लस सिक्स आएगी, ठीक है ना।
तो जब ऑक्सीजन स्टेट ज्यादा होती है, मतलब पॉजिटिव चार्ज ज्यादा होगा तो इसमें साइज में कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है, और साइज में कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा तो आपको मिनिमम पूछा है, तो जिसकी हाईएस्ट ऑक्सीजन स्टेट होगी इसकी साइज क्या होगी, मिनिमम। तो यहाँ पे आपका साइज मिनिमम किसकी होगी, के टू सी आर ओ फोर के अंदर सी आर प्लस सेवन की साइज क्या होगी, मिनिमम। ठीक है, चलो नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए। अगला प्रॉब्लम क्या कह रहा है कि आपको ये बताना है कि increasing order of their size, ठीक है ना। ये बेसिकली जितने भी ये मेटल आयन आ रहे हैं वो किसके आ रहे हैं आपके पास, लेंथेनॉइड सीरीज के आ रहे हैं, ठीक है ना। और लेंथेनॉइड सीरीज के अंदर या फिर एक्टिनॉइड सीरीज के अंदर लेफ्ट टू राइट जाते हो तो आपके पास एटॉमिक रेडियस या फिर आयनिक रेडियस क्या होती है, डिक्रीज होती है। तो अगर लेफ्ट टू राइट जाइए आप, तो लेफ्ट टू राइट में जिंगल पता है, सबसे पहले एल ए प्लस आता है, ठीक है ना। तो ये लेंथेनम प्लस थ्री, तो लेंथेनम प्लस थ्री की साइज क्या होगी, सबसे ज्यादा होगी। तो ये वाला ये हो नहीं सकता और ये हो नहीं सकता, बचा आपके पास ये वाला और ये वाला, ठीक है ना। अब आपको पता है कि लेंथेनम में बाद में जाते हैं, लेंथेनम के बाद में तो आपको पता है एक जिंगल आपको मालूम होनी चाहिए कि सीने पर नदियां प्रेम की समय यू गदगद तब्दील हुआ, अरे तुम यूँ ही लाजवाब हो, ठीक है ना। तो लेंथेनम प्लस थ्री तो आ ही गया, उसके बाद में क्या आएगा, ये सीरियम प्लस थ्री आएगा, उसके बाद में पीएम प्लस थ्री, उसके बाद में वाईबी प्लस थ्री आएगा। तो इसका ऑर्डर इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपके पास कौन सा आएगा, फर्स्ट वाला आ जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर फर्स्ट आ जाएगा बड़ा, ठीक है। चलो आगे चलिए, नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है आपके पास ये डाटा दे रखा है आयनाइजेशन एनर्जी फर्स्ट और आयनाइजेशन एनर्जी सेकंड के, ठीक है ना। आपको ये बताना है कि नोबल गैस कौन सा लाइकली होगा। तो नोबल गैस की जो आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू क्या होती है, पर्टिकुलर पीरियड के अंदर सबसे हाईएस्ट होती है, ठीक है ना। तो आयनाइजेशन एनर्जी फर्स्ट की वैल्यू सबसे हाईएस्ट किसमें आ रही है आपके पास, ए के अंदर आ रही है। तो ए वाला जो होगा मोस्ट लाइकली करेगा किसकी फॉर्म में, नोबल गैस की फॉर्म में रहना पसंद करेगा। तो इसका आंसर ए हो जाएगा बेटा। नेक्स्ट देखिए अगला प्रॉब्लम, ध्यान दीजिए। यहां पे प्रॉब्लम क्या कर रहा है, the first ionization energy of Mg, Al, phosphorus and sulphur as followed the order, ठीक है ना। आपको ये बताना है कि क्या बताना है, फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर बताना, ठीक है ना। तो देखो हम मैं बात करूं मैग्नीशियम में, उसके बाद में एल्यूमिनियम, उसके बाद में फॉस्फोरस, उसके बाद में सल्फर, ठीक है ना। ग्रुप नंबर की बात करूं, ये वाला ग्रुप नंबर सेकंड है, ये वाला थर्ड है, ये वाला फोर्थ है, और ये वाला आपके पास कौन सा है, सॉरी ये वाला फिफ्थ वाला है, ठीक है ना, ये वाला फिफ्थ वाला और ये वाला सिक्स वाला है, ठीक है। अच्छा ये आपको पता है कि फिफ्थ वाले की जो आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू वो करस्पॉन्डिंग फोर से भी ज्यादा होती है एंड सिक्स से भी ज्यादा होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर बात करें तो सबसे ज्यादा आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू किसकी आएगी, फॉस्फोरस की आएगी। उसके बाद में क्या आएगी, सल्फर की, क्योंकि लेफ्ट टू राइट जाने में ध्यान रखें एक बार तो क्या होती है, बढ़ती है, बस एक्सेप्शनल ऑर्डर में ये ध्यान रखना है। तो सबसे ज्यादा किसकी होगी, फॉस्फोरस की, ठीक है ना, उसके बाद में सल्फर की। अब इन दोनों में अगर बात करें सेकेंड एंड थर्ड के अंदर अगर बात करें तो सेकेंड की आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू क्या होती है, थर्ड से ज्यादा होती है, ठीक है ना। तो यहां से आपके पास क्या आएगा, एम जी, और उसके बाद में आपके पास क्या आएगा, ए एल। तो आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर कौन सा होगा, ये वाला। तो ऐसा मैच इंक्रीजिंग ऑर्डर में किसमें करा, सबसे ज्यादा हाईएस्ट फॉस्फोरस की होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखो ये दोनों तो आप वैसे ही कैंसिल आउट हो गए, ठीक है ना। तो फॉस्फोरस की, उसके बाद में सल्फर, उसके बाद मैग्नीशियम, उसके बाद एल्यूमिनियम। तो आंसर जो होगा बेटा कौन सा आएगा, थर्ड वाला आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए क्या कह रहा है, which of the following process is endothermic in nature. Endothermic होने का मतलब क्या है, जब आप इलेक्ट्रॉन को ऐड करा रहे हो, यहाँ पे जो भी प्रोसेस दे रखे इलेक्ट्रॉन को इसमें ऐड कराया जा रहा है, और जब आप इलेक्ट्रॉन को ऐड कराओगे तो उस समय आपको एनर्जी सप्लाई किसमें करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो देखो ये वाला जो है ओ माइनस है, ठीक है ना। तो ओ माइनस में ध्यान रखिए, माइनस में इलेक्ट्रॉन को जोड़ना मुश्किल होता है, और माइनस में इलेक्ट्रॉन को अगर आप जबरदस्ती जोड़ रहे हो तो उसमें आपको एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे ओ माइनस में इलेक्ट्रॉन को ऐड कर रहे हो और ओ माइनस में इलेक्ट्रॉन को ऐड कर रहे हो तो इसका मतलब इसमें आपको एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी, और एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी इसका मतलब ये वाला जो प्रोसेस है वो आपके पास कौन सा होगा, एंडोथर्मिक प्रोसेस होगा। बाकी सभी में आपके पास प्रोसेस जो है न्यूट्रल एटम है, और न्यूट्रल एटम इन जनरल अगर इलेक्ट्रॉन को ऐड करते हो तो उस समय एनर्जी क्या होती है, रिलीज होती है, एक्सेप्ट नोबल गैसेस को छोड़ के, नाइट्रोजन को छोड़कर और बेरिलियम को छोड़कर, ठीक है। आगे चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए। देखो बड़ा प्रॉब्लम क्या कह रहा है, ध्यान दीजिए। पैराग्राफ दे रखा है, paragraph number first, cyclic structure of a monosaccharide without specifying whether the configuration of the anomeric carbon atom is alpha and beta. आपको कह रहे हैं कि दो एक तरह से एनोमर्स दे रखे जिसमें एनोमेरिक कार्बन पर कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट होता है। When we do this the we sell the formula as such, इन्होंने ये फॉर्मूला बता रहा है। अब प्रॉब्लम क्या कह रहा है, प्रॉब्लम को ढंग से देखते हैं, ठीक है ना। चलो आगे देखो, प्रॉब्लम ये कह रहा है कि which of the following compound is reducing sugar, sorry non reducing sugar. आपको ये बताना है कि कौन सा कंपाउंड जो है वो नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, ठीक है ना। तो एक बात ध्यान रखें कि नॉन रिड्यूसिंग शुगर क्या होती है, स्ट्रक्चर वाइज अगर आपको पता करना हो, जब आपके पास होवार्थ स्ट्रक्चर दे रखे हो या फिर साइक्लिक स्ट्रक्चर दे रखे हो किसी भी मोनोसैकेराइड या फिर डाइसैकेराइड या फिर आप ऐसे कह सकते हो आ, कोई भी कार्बोहाइड्रेट के अगर आपके पास स्ट्रक्चर दे रखे हो उसमें आपको अगर पता करना है तो आपको करना कुछ नहीं, एनोमेरिक कार्बन पर ग्रुप देखना है। अगर एनोमेरिक कार्बन पर फ्री हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट है, ध्यान दीजिए बड़ा, एनोमेरिक कार्बन पर फ्री हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट है तो उस समय तो आप, वो आपके पास शुगर जो होगी रिड्यूसिंग शुगर, अदरवाइज वहां पे आपके पास क्या होगी, नॉन रिड्यूसिंग शुगर। अब आपको ये पता कैसे चलेगा कि एनोमेरिक कार्बन कौन सा है, तो एनोमेरिक कार्बन के लिए कंडीशन क्या है कि एक ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ होना चाहिए एक कार्बन, और दूसरी तरफ साथ में क्या होना चाहिए, OH होना चाहिए। तो ये वाला आपके पास एनोमेरिक कार्बन है, और एनोमेरिक कार्बन पर अगर OH ग्रुप प्रेजेंट होगा तो उस समय आपके पास reducing sugar, otherwise non reducing sugar consider किया जाएगा। अब देखो यहाँ पे एनोमेरिक कार्बन ये वाला, क्योंकि ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, और इस पोजीशन पे आपके पास क्या है, OH जुड़ा हुआ, OH जुड़ा है तो इसका मतलब ये वाली शुगर जो होगी रिड्यूसिंग शुगर होगी, तो ये रिड्यूसिंग शुगर है भाई, ठीक है ना। सेम यहां पे भी एनोमेरिक कार्बन ये वाला है, इस जगह पे आपके पास क्या है, OH जुड़ा है, रिड्यूसिंग शुगर होगी। सेम केस यहां पे भी आपके पास क्या है, OH आ रहा है, इसका मतलब रिड्यूसिंग शुगर होगी। एंड इसके अंदर देखो एनोमेरिक कार्बन ये है, यहाँ पे OH नहीं है क्योंकि ये आगे और किसी के साथ जुड़ा हुआ है, तो और किसी के साथ जुड़ा हुआ है तो इसका मतलब एनोमेरिक कार्बन पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट नहीं है। अच्छा, ये वाला एनोमेरिक कार्बन नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे O या OH का अटैचमेंट नहीं है, बीच में कार्बन आ रहा है, तो ये वाला होगा। इस वजह से यहाँ पे फ्री हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट नहीं है, और फ्री हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट नहीं है तो ये वाली जो शुगर होगी बेसिकली आपके पास क्या होगी, नॉन रिड्यूसिंग शुगर आएगी। ठीक है, नेक्स्ट चलिए, चलो beta linkage is present in, आपको बताना है बीटा लिंकेज। अब यहाँ पे कभी-कभी बहुत बार कंफ्यूज होता है बीटा लिंकेज का मतलब क्या है। आपको इतना सा ध्यान रखना है कि जो इसके अंदर मोनोसैकेराइड यूज हो रहे हैं, जितने भी आपके पास पॉलीसैकेराइड दे रखे हैं, इसके अंदर जो मोनोसैकेराइड यूज हो रहे हैं, अगर मोनोसैकेराइड बीटा फॉर्म के प्रेजेंट हो, ठीक है ना, तो इसका मतलब क्या होगा, एक तरह से बीटा लिंकेज प्रेजेंट होगा। और अगर अल्फा मोनोसैकेराइड, अल्फा फॉर्म का मोनोसैकेराइड प्रेजेंट हो तो आपके पास क्या होगा, अल्फा लिंकेज उसके अंदर प्रेजेंट होगा। देखो स्टार्च के अंदर जो है पॉली मोनोमेरिक यूनिट जो होती है वो बेसिकली आपके पास क्या होती है, अल्फा डी ग्लूकोज होती है। और अल्फा डी ग्लूकोज होगी तो स्टार्च के अंदर अल्फा डी, अल्फा लिंकेज प्रेजेंट होगा, चाहे वो एमाइलोज हो चाहे वो एमाइलोपेक्टिन का पार्ट हो, ठीक है ना। तो इसके अंदर बीटा लिंकेज प्रेजेंट नहीं। बात करते हैं सेलुलोज की। सेलुलोज जरा ध्यान दिए, सेलुलोज का जो मोनोमेरिक यूनिट जो होती है वो बेसिकली बीटा डी ग्लूकोज होती है, और बीटा डी ग्लूकोज होगी तो इसका मतलब क्या होगा, इसके अंदर बीटा लिंकेज प्रेजेंट होगा। ग्लाइकोजन का स्ट्रक्चर आपको पता है, स्टार्च का जो एमाइलोपेक्टिन का हिस्सा होता है एमाइलोपेक्टिन की तरह ही होता है, बस इसमें ब्रांचिंग थोड़ी सी क्या होती है, ज्यादा होती है। तो इसके अंदर आपके पास क्या होगा, अल्फा लिंकेज प्रेजेंट होगा, इसमें नहीं होगा। और प्रोटीन में हम बात करेंगे ही नहीं क्योंकि वहां पे इस टाइप का लिंकेज मौजूद होता ही नहीं, क्योंकि प्रोटीन के अंदर बेसिकली आपके पास पेप्टाइड लिंकेज प्रेजेंट होते हैं क्यों, और इसके अंदर मोनोमेरिक यूनिट जनरली क्या होती है, आपके पास अमीनो एसिड प्रेजेंट होती है। इसका आंसर जो होगा बेटा कौन सा आएगा, सेकंड वाला आ जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट चलिए। अब देखिए इस पैराग्राफ को देखिए, पैराग्राफ थोड़ा सा अच्छा टाइप का पैराग्राफ है, ध्यान से देखिए। The hydrocarbon P having the molecular formula, आपके पास हाइड्रोकार्बन दे रखा है जिसका molecular formula C eight H ten दे रखा है। मैं यहां पे लिख लेता हूं C eight H ten molecular formula दे रखा है, ठीक है ना, जिसको हमने क्या माना, पी माना। ध्यान से देखिए, क्योंकि जब भी पैराग्राफ के अंदर प्रॉब्लम आ रही है तो आपको एक एक लाइन को पढ़ना जरूरी हो जाता है, और उसमें जो भी सीक्वेंस है, स्पेशली ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर जितना भी सीक्वेंस है, तो उसको एक तरीके से साइड में अगर लिख लेते हो तो आपको प्रॉब्लम को करने में ज्यादा दिक्कत नहीं आती, ठीक है ना। अब ये क्या कह रहा है कि can form only three monochloro derivative, मतलब इसके जो मोनोक्लोरो डेरिवेटिव होंगे वो कितने होंगे, केवल और केवल थ्री होंगे, ये आपको देखना है। P on oxidation with K M N O four, यहाँ पे क्या दे रखा, पी का हमने क्या करा दिया, के एम एन ओ फोर के साथ ऑक्सीडेशन करा दिया, ठीक है ना। एक कंपाउंड यील्ड कर रहा है which on heating with aqueous N H three yield Q. उसके बाद में क्या किया, यहां पे NH3 के साथ हीटअप किया, एक्वस NH3 के साथ, इससे आपके पास क्या आया, Q आ गया। क्या आ गया बेटा, Q आ गया, ठीक है ना। आगे देखिए, Q on treatment with NaOH plus Cl2। अब Q को आपने क्या कराया, NaOH plus Cl2 के साथ ट्रीटमेंट कराया, ठीक है, जो कि एक साल्ट प्रोड्यूस करता है, विच ऑन एसिडिफिकेशन, उसके बाद में इसका क्या कराया, एसिडिफिकेशन कराया, ठीक है, यील्ड ए कंपाउंड आर, उसके बाद में आपके पास कंपाउंड आर बना जिसका मोलिकुलर फॉर्मूला अपने पास दे रखा है, क्या दे रखा है, सी सेवन, आगे क्या दे रखा है, H seven O two N, ये वाला मोलिकुलर फॉर्मूला दे रखा है C seven H seven O two N, ठीक है। The compound R on further treated with NaNO2 plus साथ में HCl, R को आगे क्या किया, NaNO2 plus साथ में HCl के साथ ट्रीट किया गया, ठीक है। इससे आपके पास क्या बना, S, जो कि एक डाइपोलर आयन है, ठीक है ना। और आगे क्या किया, S on readily release two gases, S आराम से क्या करता है, टू गैसेस को रिलीज करता है, जिससे एक इंटरमीडिएट बनता है T, ठीक है ना। और फाइनली इसका डाइमरेशन कराते हो तो उससे आपके पास क्या मिलता है, यू मिल जाता है। मतलब अगर मैं यहाँ पे डाइमराइजेशन कराता हूँ, ठीक है ना, तो उस कंडीशन में आपके पास क्या मिलता है, यू मिल जाता है, ठीक है ना। तो आपको प्लॉसिबल प्रोडक्ट का ऑर्डर्स क्या आएगा इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। चलो आपके पास ऑप्शन में दे रखा है the compound R will be, पहले तो एक बार सीक्वेंस ये वाला है, इसमें कंपाउंड में जो ऑप्शन दे रखा है इसके अंदर बेंजीन रिंग दे रखी है, तो ये क्लियर है कि अपन को जो लेना है वो स्टार्ट में आपको बेंजीन रिंग लेना ही है, ठीक है ना। यहां से ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलो देखते हैं सीक्वेंस को ध्यान से देखिए। पहले प्रॉब्लम क्या है, सी एट एच टेन, तो पहले आप इसका डी यू निकाल दीजिए, ठीक है ना, डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन निकाल दीजिए। और इसका डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन का फॉर्मूला क्या है, two x plus two minus y upon two, ठीक है ना। तो यहां से क्या आएगा, two into eight plus two minus number of hydrogen ten divide by two, ठीक है ना। तो यहां से कितना आएगा, टू इंटू एट कितना होगा आपके पास, सिक्सटीन प्लस टू कितना होगा, eighteen, eighteen minus ten eight divide by two is equal to four, ठीक है ना। एक बात ध्यान रखिए, जब भी आपके पास डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन कितना हो, फोर या फिर फोर से ज्यादा हो, and number of carbon आठ, नंबर ऑफ कार्बन सिक्स या फिर सिक्स से ज्यादा, उस कंडीशन में आपके पास वहां पे बेंजीन रिंग होने की पॉसिबिलिटी 99 केसेस में, 99% केसेस में होती है। जब भी आपके पास ऐसा प्रॉब्लम आप जब वहां पे दिया जाता है तो जब भी डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन की वैल्यू फोर या फिर फोर से ज्यादा हो and number of carbon six से ज्यादा हो या फिर सिक्स हो, तो उस कंडीशन में आपके पास क्या होता है कि वहां पे आपके पास एक तरह से ऐसा कह सकते हो कि वहां पे बेंजीन रिंग की प्रेजेंस होने मतलब यानी कि पॉसिबिलिटी ज्यादा होती है, ठीक है। आगे देखिए, इसको के एम एन ओ फोर के साथ देखा। अब इसके बारे में वहां पे क्या कह रहा है कि सी एट एच टेन जो है, तो अगर मैं बेंजीन रिंग बनाता हूं, जरा ध्यान दीजिए, अगर मैं बेंजीन रिंग बनाता हूं, यहाँ पे बेंजीन रिंग बनाता हूं, बचा कितना कार्बन, दो, सिक्स तो आई है, तो एक तो ये वाला केस ले लिया। अब इसके केसेस कौन कौन से पॉसिबल, एक ये वाला ले सकता हूं मैं, ठीक है ना, तीसरा मैं ये वाला ले सकता हूं बेटा, इसका स्ट्रक्चर, और चौथा मैं कौन सा लेता हूं, आपके पास ये वाला स्ट्रक्चर ले सकता हूं। तो यहां पे चार केसेस पॉसिबल है। अब इन्होंने ये बताया था, इसके बारे में ये बोला रखा कि जब आप क्लोरिनेशन कराते हो इसके मोनोक्लोरो प्रोडक्ट जो होते हैं वो आपके पास कितने होने चाहिए, तीन ही होने चाहिए। अब देखो अगर मैं ये वाला लेता हूं, इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिए, यहाँ पे अगर ये वाला लेता हूं तो एक क्लोरीन यहाँ पे जोड़ोगे तो एक प्रोडक्ट बन जाएगा, दूसरा मैं यहाँ पे जोड़ू तो दो बन जाएगा, तीसरा यहाँ पे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे, तो यहाँ पे एक दो तीन चार और पांच, तो पांच मोनोक्लोरो प्रोडक्ट बन जाएंगे। जबकि हमको बनाने कितने आपके पास, तीन ही बनाने, तो ये वाला आपका ऑप्शन हट गया, ठीक है ना। तो अगर मैं बात करूं तो ये वाला ऑप्शन आप ऐसे कह सकते हो, इसको आप हटा सकते हो, ठीक है, ये हमने हटा दिया, ठीक है। आगे देखिए दूसरी बात अगर मैं इसकी करूं, इसके अंदर देखो एक सीएल यहां पे जुड़ेगा एक, दूसरा यहां पे जुड़ेगा दो। अब यहां पे जोड़ू, यहां पे जोड़ू, इस जगह पे जोड़ू, इस जगह पे, दोनों का मतलब क्या होगा, एक ही होगा। तो इसके मोनोक्लोरो डेरिवेटिव जो होंगे कितने आएंगे आपके पास, दो ही आएंगे, ठीक है ना, कितना आएंगे, दो ही आएंगे। तो ये भी आप हमको चाहिए कितने, तीन चाहिए, तो ये भी आपके पास एलिमिनेट हो गया। तो चलो देखते हैं, इसको भी मैं यहां से हटा देता हूं, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी, इसकी बात करूं, जरा ध्यान दिए, एक तो मैं सीएल यहां पे जोड़ सकता हूं, इस जगह पे जोड़ू तो एक आएगा, दूसरा यहां पे, तीसरा मैं इस जगह पे, अच्छा इस जगह पे जोड़ू, इस जगह पे जोड़ू, एक ही बात है। तो वन टू, फिर बाद में थ्री अलग से यहां पे आएगा और फोर अलग से आएगा। हमको कितने चाहिए, तीन ही चाहिए। तो ये भी आपके पास क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। तो यहाँ पे इस जगह से आप एलिमिनेट करोगे। आगे चलिए जरा ध्यान दीजिए, बचा अपने पास ये, तो ये वाला बचा है तो आपके पास सी एस थ्री, एक यहाँ पे जोड़ो, यहाँ पे जोड़ो, एक ही बात, एक तो ये वाला हो गया, दूसरा यहाँ पे, ठीक है, अच्छा दूसरा यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे जोड़ो, यहाँ पे जोड़ो, दोनों का मतलब क्या होगा, एक ही होगा। और तीसरा यहाँ पे, अब यहाँ पे जोड़ो और यहाँ पे जोड़ो, एक ही बात होगी सी एस थ्री के रेस्पेक्ट में। तो इसके आपके पास मोनोक्लोरो डेरिवेटिव जो होंगे वो कितने आएंगे बेटा, तीन ही आएंगे। तो आप इसको, इसको सेलेक्ट कर लोगे, ठीक है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि आपके पास जो है पी जो आ गया वो कुछ इस तरीके से आ गया, ठीक है। चलो देख लेते हैं, पी जो है वो ये वाला, मैं यहाँ पे ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसको डी को भी हटा देता हूँ। पी जो है वो अपने पास इस तरीके से आ गया, ठीक है बेटा, ये वाला पी हो गया, सी एस थ्री है, इस जगह पे सी एस थ्री, ठीक है ना। आगे क्या किया गया, के एम एन ओ फोर के साथ ऑक्सीडाइज किया गया। जब भी आप के एम एन ओ फोर के साथ ऑक्सीडाइज करोगे तो एक बात हमेशा ध्यान रखिए कि यहां पे बेंजीन रिंग से अटैच आपके पास जितने भी कार्बन की चेन है वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है, कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाती है। लेकिन आग साथ में इसमें हीटअप भी है तो उस कंडीशन में यहां से एच टू भी हट जाएगा, ठीक है, एच टू हट जाएगा, एच टू, तो एच टू हटाओगे तो यहां पे आपके पास क्या होगा, थैलिक एनहाइड्राइड बन जाएगा। तो अपने पास ये वाला थैलिक एनहाइड्राइड बनेगा। उसके बाद में एन एच थ्री के साथ रिएक्शन करते तो अमोनिया है, अमोनिया इस जगह पर अटैक करेगा, ये यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल की तरफ ये करेगा, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी।
और जब न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपके पास NH2 आ जाएगा और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, C डबल बॉन्ड OH आएगा, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अब देखो NOH प्लस Cl2, तो आपने सुना होगा हॉफमन ब्रोमेमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। तो हॉफमन ब्रोमेमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन के अंदर क्या होता है कि एमाइड वाला जो है वो C डबल बॉन्ड O हट जाता है। तो एमाइड वाला अगर C डबल बॉन्ड O को हटाओगे तो यहाँ पे क्या आएगा, NH2 आएगा। ध्यान दीजिए बेटा। और ये वाला जो है जाहिर सी बात है बेस है, तो यहाँ पे NOH दे रहेगा तो बेस H प्लस को लिए बिना रहेगा नहीं, तो ये H प्लस को ले लेगा, तो H प्लस को ले लेगा, तो इस जगह पे आपके पास क्या आएगा, O माइनस, ठीक है ना। अब आगे आपने क्या करा दिया, यहाँ पे एसिडिफिकेशन करा दिया, ठीक है। तो जब आप एसिडिफिकेशन कराओगे तो यहां से आपके पास क्या बन जाएगा, जरा ध्यान दीजिए, इस जगह से आपके पास क्या बन जाएगा, NH2 और यहाँ पे C डबल बॉन्ड OH आ रहा है, ठीक है। उसके बाद में जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे आपके पास NaNO2 प्लस साथ में HCl के साथ रिएक्शन कराइए, तो NaNO2 प्लस साथ में HCl के साथ रिएक्शन कराओगे तो एक तरह से डाइजोटाइजेशन हो जाएगा, N2 प्लस बन जाएगा, ठीक है, और ये वाला COH की फॉर्म में रहेगा, ठीक है। फिर बाद में इन्होंने क्या किया, आगे ट्रीट किया तो ये इजीली जो है वो कन्वर्ट किसमें होता है, इंटरमीडिएट में कन्वर्ट हो जाता है। अब इजीली कौन सा इंटरमीडिएट बन सकता है, और ये भी कह रहे हैं कि दो गैसेस निकली। अब इसमें गैसेस या तो दो गैसेस कौन कौन से निकल सकती है, नाइट्रोजन और CO2। तो इसका मतलब इसको पहले तो बेस के साथ ट्रीट कर लीजिए, और अगर बेस के साथ ट्रीट करोगे तो जरा ध्यान दीजिए कि यहाँ पे N2 पॉजिटिव है और यहाँ पे क्या है, C double bond O minus. N2 positive बहुत अच्छा लिविंग ग्रुप है, तो ये वाला इलेक्ट्रॉन जब इलेक्ट्रॉन इसको देगा तो ये वाला बॉन्ड इधर N2 यहां से हट जाएगा, तो एक तो नाइट्रोजन गैस हट जाएगी और एक CO2 गैस हट जाएगी। तो इस कंडीशन में आपके पास इंटरमीडिएट कौन सा बन जाएगा, बेंजाइन इंटरमीडिएट बनेगा। और बेंजाइन की खासियत होती है अनस्टेबल होता है, ये इजीली क्या हो जाता है, डाइमराइज हो जाता है, और इजीली डाइमराइज होके जो प्रोडक्ट बनाता है आपके पास कौन सा वाला, ये वाला प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर ले, ठीक है। तो जो भी रिएक्शन का सीक्वेंस है मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अच्छा, इसमें एक प्रॉब्लम पूछा गया है कि जो प्रोडक्ट बनेगा यू का, ठीक है ना, इसमें डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन कितना होगा। डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन का मतलब number of pi bond and number of ring. तो नंबर ऑफ पाई बॉन्ड कितना आ रहा है, एक दो तीन चार पांच छह, छह आ रहे। नंबर ऑफ रिंग कितनी आ रही है, एक दो और तीन आ रही। तो टोटल डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन जो होगा इसके अंदर कितना आएगा, नाइन आ जाएगा, ठीक है बेटा। तो ये पूरा सीक्वेंस है। अब देखिए यहां पे जरा ध्यान दीजिए, प्रॉब्लम को वापस देखती है। हाँ, 16 प्रॉब्लम क्या कह रहा है, 16 प्रॉब्लम क्या कह रहा है कि कंपाउंड आर विल बी, ठीक है ना, कंपाउंड आर कौन सा होगा, ठीक है ना। तो कंपाउंड आर रिएक्शन का आपने सीक्वेंस देख लिया होगा, ठीक है ना। तो रिएक्शन का जब सीक्वेंस देखा होगा तो आर बीच में आपके पास ये वाला आया होगा, वो आप चेक कर लीजिए, ये वाला आ जाएगा, ठीक है ना। इसमें ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये वाला हो जाएगा। तो आर जो है वो सेकंड आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। वो हमने बता ही दिया था, आर का सीक्वेंस आप देख लेना, ठीक है। चलो आगे चलिए, अगला प्रॉब्लम क्या कह रहा है जरा ध्यान दीजिए।
Degree of unsaturation in hydrocarbon U, U जो हाइड्रोकार्बन जो हमने बनाया था ये वाला बनाया था, ठीक है, लास्ट में जब डाइमरेशन कराया था वो ये वाला बनाया था, और इसमें डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन मैंने कितना बताया था, 9, तो इसका डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन कितना है बेटा, 9 के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर लोगे।
चलो ठीक है बेटा, पैराग्राफ नंबर थर्ड करते हैं। पैराग्राफ नंबर थर्ड क्या कहता है कि an organic compound A has the molecular formula C nine H thirteen N O. कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड दे रखा C nine H thirteen N O दे रखा है, ठीक है। It can be resolve into enantiomer. ये क्या कह रहा है कि एनेंशियोमर में रिजॉल्व कर सकते हैं, और एनेंशियोमर में रिजॉल्व करने का मतलब क्या होगा कि कंपाउंड जो है वो ऑप्टिकली एक्टिव होगा। A does not decolourise bromine water solution. A जो है ब्रोमीन वाटर सॉल्यूशन को डीकलराइज नहीं करता है, इसका मतलब क्या है, वहां पे ना तो अल्किन होगा ना ही वहां पे आपके पास क्या होगा, अल्काइन होगा। A on refluxing with dilute H two S four yield another resolvable product B. अब ए के बारे में क्या कह रहा है कि ए को जब आप किसके साथ डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्शन कराते हो, ठीक है बेटा, तो ए को डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्शन कराते हो तो आपके पास बी प्रोडक्ट देता है जो कि यहाँ पे क्या है, ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड है, और इसका मोलिकुलर फॉर्मूला क्या है, सी नाइन एच फोर्टीन और यहाँ पे ओ थ्री के बराबर दे रखा है, ठीक है ना। नेक्स्ट, और इसके बारे में ये आगे और कह रहा है कि ये N H C O three के साथ रिएक्शन करता है, ठीक है ना। तो अगर ये N H C O three के साथ रिएक्शन करता है तो इसका मतलब ये वाला जो है कार्बोक्सिलिक एसिड हो सकता है। जो भी N H C O three के साथ रिएक्शन करेगा इसका मतलब वो वाला क्या हो सकता है, कार्बोक्सिलिक एसिड हो सकता है। आगे क्या कह रहा है, B on treatment with N A B H four, ठीक है ना। बी को अगर मैं एन ए बी एच फोर के साथ ट्रीटमेंट कराता हूं, ठीक है ना, तो आपके पास क्या देता है, सी देता है, ठीक है ना। सी का मोलिकुलर फॉर्मूला अपने पास दे रखा है C nine H sixteen O three के बराबर दे रखा है, जिसको आगे फर्दर अगर आप हीट करते हो, हीट किसके साथ, कॉन्क एच टू एस ओ फोर के साथ हीट करते हो, कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ हीटअप करते हो, तो उस कंडीशन में एस्टर डी बनता है, और जिसका मोलिकुलर फॉर्मूला आपके पास C nine H fourteen O two के बराबर दे रखा है, ठीक है ना। आगे क्या करें, A on reduction with lithium aluminium hydride followed by treatment with H two S O four yield the following product, ठीक है ना। अब ए को हम क्या करते हैं, ये वाला जो ए दे रखा है अपने पास स्टार्ट में लिया था, इसको हम क्या करता हूं मैं लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ रिएक्शन कराता हूं, उसके बाद में एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्शन कराता हूं, तो उस कंडीशन में आपके पास क्या देता है, ये वाला जो नीचे कंपाउंड दे रखा है ये वाला कंपाउंड का फॉर्मेशन करता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इस टाइप का कंपाउंड का फॉर्मेशन करेगा। तो ये तो पूरा आपके पास पैराग्राफ है, ठीक है ना। अब देखो जब भी आप प्रॉब्लम सॉल्व करो तब उस कंडीशन में आपको क्या करना है, जब बड़ा पैराग्राफ हो तो पहले तो इसका क्या बनाना है, फ्लो चार्ट बना देना है। फ्लो चार्ट बनाने के बाद में आपको क्या करना होता है कि जो भी ऑप्शंस दे रखे ऑप्शन को देखते हुए प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, ठीक है ना। तो देखिए इसका पहला ऑप्शन क्या कह रहा है कि find the structure of A. आपको क्या बताना है, ए का स्ट्रक्चर बताना है। तो ए जो भी ऑप्शन दे रखे हैं ना ए के बारे में, ए के अंदर आपके पास अल्कीन और अल्काइन नहीं आ रहा है, ठीक है ना, उस हिसाब से स्ट्रक्चर दे रखा है। तब ए को कैसे डिस्टिंग्विश करते हैं उसके बारे में आपको बता देता हूँ। उसके बाद में आपको क्या पूछा गया है, अगला वाला देखो बी के बारे में पूछा गया है, due to reduction of optically pure P, मतलब ऑप्टिकली प्योर बी लेता हूं तो आइसोमेरिक प्रोडक्ट आपके पास सी बनता है, तो उनमें रिलेशन क्या होगा उसके बारे में बता रखा है, ठीक है ना। तो चलो देखते हैं एक बार सीक्वेंस को देखिए आप। तो यहाँ पे सीक्वेंस में जरा ध्यान दीजिए, स्टार्ट में आपके पास क्या दे रखा है, C nine H thirteen N O दे रखा है, C nine H thirteen N O दे रखा है। तो आप यहाँ से इसका क्या निकाल सकते हो, डी यू निकाल सकते हो, ठीक है ना। तो इसका डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन जो आ रहा है वो आप निकालोगे formula two x plus two minus y upon two के फॉर्मूले से निकालोगे तो आपके पास डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन की वैल्यू यहाँ पे कितनी आएगी, चार आएगी, ठीक है ना। तो ए के बारे में सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन की वैल्यू क्या आएगी, चार, और डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन की वैल्यू चार आएगी तो इसका मतलब number of ring and number of pi bond जो होने चाहिए वो आपके पास चार के बराबर होने चाहिए। तो ए ऑप्शन के अंदर देखिए, ए ऑप्शन जब आप चेक करोगे तो ध्यान दीजिए ए ऑप्शन के अंदर यहाँ पे डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन कितना आ रहा है, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन के अंदर रिंग आ रही है प्लस साथ में एक पाई बॉन्ड आ रहा है, तो यहाँ पे डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन की वैल्यू अपने पास जो आ रही है कितनी आ रही है, केवल दो आ रही, ठीक है ना। इसके अंदर चेक कीजिए डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन की वैल्यू, तो यहाँ पे एक रिंग आ रही है और साथ ही साथ ट्रिपल बॉन्ड आ रहे हैं, डबल बॉन्ड आ रहे हैं, एक पाई बॉन्ड, एक और दो कितने हो गए तीन, और तीन और एक कितना होगा चार। इसमें डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन की वैल्यू कितनी आ रही है, चार। तो आपका आपका आंसर ये वाला हो सकता है। आगे देखिए अगर थर्ड वाला ऑप्शन देखो, इसमें भी डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन की वैल्यू कितनी आ रही है, चार आ रही है, मतलब ये भी आंसर हो सकता है। जबकि इसके अंदर देखिए इसमें डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन की वैल्यू कितनी है, एक रिंग एंड एक पाई बॉन्ड, तो एक रिंग और एक पाई बॉन्ड का मतलब क्या होगा, डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन की वैल्यू दो आ रही है, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन नहीं हो सकता। तो अपने पास ये क्लियर हो गया कि आपका आंसर या तो फर्स्ट होगा या फिर आपके पास क्या होगा, फोर्थ वाला आंसर होगा। अब अपने पास ऑप्शन बचे सेकेंड एंड थर्ड। तो आपको जब भी आगे प्रॉब्लम को सॉल्व करना, आगे लेके जाना प्रॉब्लम को, तो उसमें आपको केवल कंसिडर कौन सा करना है, सेकंड एंड थर्ड वाले ऑप्शन को ही कंसिडर करते हुए प्रॉब्लम को आगे बढ़ाना है, ठीक है। तो देखिए अगर मैं सेकंड वाला लेता हूं, जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे C nine H thirteen N O दे रखा है, यहाँ पे इसका रिडक्शन कराओ तो, तो अल्टीमेटली पूरा रिडक्शन कराओगे तो आपके पास ये वाला बन सकता है। अपने पास जो दे रखा था सेकंड ऑप्शन के अंदर, जरा ध्यान दीजिए, ये वाला ऑप्शन दे रखा था इस तरीके से, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, ठीक है ना, और इस जगह पे आपके पास क्या आ रहा है, यहाँ पे सी एन आ रहा है, ये सेकंड ऑप्शन में, ठीक है ना। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड लेता हूं तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड क्या करेगा, पहले तो इसको रिड्यूस करेगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड को यथावत रखिए, इसको सी एन को रिड्यूस करेगा तो यहाँ पे क्या आपके पास क्या आएगा, एन एच टू आएगा। फिर बाद में देखो डबल बॉन्ड वो है और यहाँ पे एन एच टू है, तो इन दोनों में कंडेंसेशन रिएक्शन हो जाएगी, तो यहाँ से एच टू हट जाएगा, तो यहाँ से एच टू हटेगा तो इसका मतलब आपके पास क्या आएगा, डबल बॉन्ड एन, और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, कुछ इस तरीके से स्केलेटन बन जाएगा, ठीक है ना। फर्दर अगर आप रिडक्शन करते हो तो फर्दर रिडक्शन करोगे तो यहाँ पे डबल बॉन्ड रिड्यूस होकर सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा, और डबल बॉन्ड रिड्यूस होकर अगर सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा तो इसका मतलब आपके पास ये वाला कंपाउंड बन जाएगा। तो मतलब आपने जो सेकंड ऑप्शन एज्यूम किया था वो वाला सेकंड ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, एग्जैक्टली आपके पास क्या होगा, सही हो जाएगा। बात समझ में आ रही मैं क्या कह रहा हूं कि यहाँ पे आपने जो ऑप्शन लिया था वो सेकंड ऑप्शन एग्जैक्टली आपके पास क्या होगा, सही हो जाएगा। अगर मैं थर्ड वाला ऑप्शन लेता तो थर्ड वाले ऑप्शन के अंदर यहाँ पे सी एन इधर एक सी एच थ्री नीचे की तरफ होता, उस कंडीशन में यहाँ पे कौन सी मेंबर रिंग बनती, फाइव मेंबर रिंग बनती, जबकि हमको क्या नहीं चाहिए, फाइव मेंबर रिंग नहीं चाहिए, हमको सिक्स मेंबर रिंग चाहिए। इस वजह से आपके आंसर जो आएगा वो सेकंड वाला आंसर आ जाएगा। चलो अब देखो ये क्लियर हो गया आपके पास, ये वाला आ गया, ये वाला कंपाउंड जो है वो ए वाला कंपाउंड है, ठीक है ना। अब देखो डाइल्यूट H2SO4, देखो बड़ा एक चीज ध्यान रखिए, जब भी डाइल्यूट H2SO4 दे रखा है तो उस कंडीशन में आप ऐसे कह सकते हो कि एसिडिक मीडियम में वहां पे क्या हो रहा है, हाइड्रोलाइसिस हो रहा है। और जब भी एसिडिक मीडियम हाइड्रोलाइसिस कराओगे सी ट्रिपल बॉन्ड एन का, तो आपको मालूम होना चाहिए कि सी ट्रिपल बॉन्ड एन का हाइड्रोलाइसिस कराओगे, कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस के दौरान ये वाला किस में कन्वर्ट होता है, सी ओ ओ एच में कन्वर्ट हो जाता है। और साथ ही साथ सी ओ एच जो है आपको पहले से पता है कि N H C O three के साथ क्या करता है, सी ओ टू गैस को क्या करता है, इवॉल्व कर लेता है, ठीक है ना। आगे देखो अब N A B H four के साथ रिएक्शन कराया, जरा ध्यान दे, N A B H four क्या यहाँ पे रिड्यूसिंग एजेंट है, ध्यान दीजिए N A B H four जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड समूह को रिड्यूस नहीं कर पाएगा, जबकि कीटोन वाले ग्रुप को रिड्यूस कर लेगा, और कीटोन वाले ग्रुप को रिड्यूस करेगा तो यहाँ पे आप पास क्या आएगा, डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे आप पास इस तरीके का कंपाउंड का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। ये वाला बन गया और इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला इससे मैच कर रहा है। और उसके बाद में आपके पास क्या कह रहा है, सॉरी इसको रिड्यूस करो, रिड्यूस करो तो यहाँ पे क्या आएगा, OH आएगा, ठीक है ना। आगे देखिए अब इसके अंदर क्या होगी, आगे एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन होगी। जब भी अल्कोहल कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ रिएक्शन करता है तो उसमें रिएक्शन कौन सी होती है, एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन होती है, और अल्टीमेटली आपके पास क्या बन जाएगा, एस्टर का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो यहाँ पे प्रोडक्ट डी के अंदर आपके पास क्या बन जाएगा, एस्टर का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आप ऑप्शन को देखिए, जरा ध्यान दीजिए, बी अपने पास क्लियर हो गया, ये वाला अपने पास क्या है, बी, ठीक है ना, इसको ध्यान रखना है, आप पास ये वाला बी दे रखा है, ठीक है ना। अब देखिए ऑप्शन देखिए जरा, देखो find the structure of A, A का स्ट्रक्चर बनाना है, तो ये तो हमने ले लिया, सेकंड वाला जो है वो ए का स्ट्रक्चर हो जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रॉब्लम देखिए, जरा ध्यान दीजिए, 19 प्रॉब्लम देखिए, 19 प्रॉब्लम क्या कह रहा है, ध्यान दीजिए। Due to the reduction of optically pure B, अब यहां पे ऑप्टिकली प्योर बी ले रहा है, ठीक है ना। ऑप्टिकली प्योर बी का मतलब क्या होगा, देखो हमने रिड्यूस किया था पहले तो यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ है और इस जगह पे अपने पास क्या लिया था, सी एन लिया था, और ये वाला किस में कन्वर्ट होगा, हाँ यहाँ पे आपके पास सी ओ एच में कन्वर्ट हो गया था जब आपने रिड्यूस करा, तो ये वाला अपने पास बी है, ठीक है ना। अब अगर मैं इसका ऑप्टिकली प्योर लेता हूँ, देखो बेटा यहाँ पे एक कायरल कार्बन है, ठीक है ना, और अगर यहाँ पे कायरल कार्बन है तो इसका मतलब क्या होगा कि ये वाला क्या होगा, ऑप्टिकली एक्टिव होगा, और ऑप्टिकल आइसोमर होंगे इसके कितने होंगे, दो, लेकिन इसमें से केवल एक ही लेना है, और एक लेने का मतलब क्या होगा, या तो यहाँ पे देखो डबल बॉन्ड वो है, ये मैं ऊपर वाला स्केलेटन लेता हूँ, ऊपर वाले का मतलब ये जस्ट ये वाला कायरल कार्बन ऊपर की तरफ आ रहा है, प्रोजेक्शन इसका ऊपर है, तो यहाँ पे कितने कार्बन है, एक दो, तो यहाँ पे क्या होगा C H two C H two, और यहाँ पे आपके पास क्या है सी एच, ठीक है ना। अब आगे जब आप इसको रिड्यूस करते हो, ठीक है ना, NaBH4 के साथ, NaBH4 के साथ रिड्यूस करोगे तो उस कंडीशन में आपके पास ये वाला पार्ट रिड्यूस हो जाएगा, और ये वाला पार्ट रिड्यूस हो जाएगा तो यहाँ पे अगेन एक नया कायरल कार्बन सेटअप हो जाएगा। इस जगह पे आपके पास नया कायरल कार्बन आ जाएगा। और अगर नया कायरल कार्बन आता है, इसका कॉन्फ़िगरेशन में कोई चेंज नहीं। अब इसका कॉन्फ़िगरेशन जो होता है इस OH का या तो ऊपर की तरफ हो सकता है या फिर आपके पास क्या हो सकता है, नीचे की तरफ हो सकता है। और अगर ऊपर लेते हो तो इस कंडीशन में OH ऊपर आएगा, जबकि नीचे वाले का तो कॉन्फ़िगरेशन क्या है आपके पास फिक्स है CH2 CH2, आगे क्या है COHR। या फिर यहाँ पे आपके पास क्या आ सकता है, नीचे की तरफ आ सकता है, नीचे में यहाँ पे OH आएगा, जबकि इसका तो आपके पास कॉन्फ़िगरेशन मैंने बता ही दिया था कि आपके पास फिक्स है। इन दोनों का अगर देखोगे तो एक दूसरे की क्या है, मिरर इमेज नहीं है और एक दूसरे को सुपरइम्पोज भी नहीं कर रहे, इसका मतलब एक दूसरे की क्या होंगे, डायस्टीरियोमर होंगे। तो मतलब यहाँ पे जो सी बन रहा है इसमें रिलेशन जो होगा वो एक दूसरे की क्या होगा बेटा, डायस्टीरियोमर्स हो जाएंगे। ठीक है, आगे देखिए, अब देखो एमसीक्यू के क्वेश्चन प्रॉब्लम से मोर देन वन के, ठीक है ना। देखो सबसे पहले प्रॉब्लम क्या है, कह रहा है if the sucrose is treated with conc H2SO4 the product form is. आपको क्या करना है, सुक्रोज को कॉन्क H2SO4 के साथ ट्रीट करना है। देखो सुक्रोज का फॉर्मूला होता है C twelve H twenty two O eleven, ठीक है ना। अगर मैं इसको कॉन्क H2SO4 के साथ रिएक्शन कराता हूँ, वैसे तो आपको मालूम होना चाहिए concentrated H2SO4 oxidising agent की तरह भी बिहेव कर सकता है, एसिड की तरह बिहेव भी कर सकता है एंड डिहाइड्रेटिंग एजेंट की तरह भी बिहेव कर सकता है। लेकिन जनरली कार्बोहाइड्रेट के केस में आपके पास क्या होता है, कॉन्क H2SO4 dehydrating agent की तरह बिहेव करता है। तो इसके अंदर ये वाटर को क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। तो वाटर को डिहाइड्रेट करेगा तो यहाँ पे बचेगा क्या, यहाँ पे कार्बन प्लस यहाँ से H2 आ जाएगा। तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा C प्लस H2, तो आपको क्या पूछ रहे हैं कि प्रोडक्ट कौन सा बनेगा, तो यहाँ पे C और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा H2। बहुत बार लोग क्या करते हैं यहाँ पे इसको क्या मानते हैं, इस कंडीशन के अंदर एक तरह से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरफ मान लेते हैं, और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरफ मानोगे तो इस कंडीशन में वो ऑक्सीडाइज हो पाएगा। लेकिन यहाँ पे जरा ध्यान दे, ये वाला ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरफ बिहेव नहीं करता, इस जगह पे डिहाइड्रेटिंग एजेंट की तरफ बिहेव करेगा, तो यहाँ पे H2 यहाँ से रिमूव हो जाएगा। ठीक है बेटा, चलो नेक्स्ट देखिए अगला प्रॉब्लम। आपको क्या पूछा है, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट के रिगार्डिंग पूछा है। आपको ये बताना है कि आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। ठीक है, it is the point at which amino acid bear no charge. सही बात है, आपको पता है कि बेसिकली अगर मैं बात करता हूं आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट की, तो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट वो पॉइंट, वो पीएच होता है जिस पर ज्यूटर आयन जो है का कंसंट्रेशन आपके पास क्या होना चाहिए, मैक्सिमम होना चाहिए। तो ऑल ओवर अगर देखा जाए इसके ऊपर ज्यूटर आयन डाइपोलर आयन होता है जिसमें पॉजिटिव चार्ज भी होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, लेकिन ऑल ओवर जो होता है वो क्या होता है, न्यूट्रल होता है। तो ये वाला ऑल ओवर नेट चार्ज आपके पास क्या होगा, जीरो होगा। तो यह एक पॉइंट है, पॉइंट मतलब यहाँ पे पॉइंट एक तरह से पीएच कंसिडर करें, यह एक पीएच है जिस पर अमीनो एसिड कोई चार्ज बियर नहीं करता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपके पास क्या होगा, सही हो जाएगा। सेकंड देखिए, it corresponding to pH at which concentration of zwitterion is maximum. सही बात है, इस कंडीशन में आपके पास क्या होगा, ज्यूटर आयन का कंसंट्रेशन क्या होगा, मैक्सिमम होगा। ठीक है, डेफिनेशन यही है इसकी। ठीक है ना।
थर्ड देखिए, at isoelectric point amino exit exit as base, गलत बात है। आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पे देखो कैटायनिक फॉर्म में भी रहेगा, एनायनिक फॉर्म में रहेगा, तो ना तो एसिड, या आप ऐसे कह सकते हो कि एसिड की तरह भी बिहेव कर सकता है और बेस की तरह भी बिहेव कर सकता है, ऐसा कह सकते हैं, एम्फीप्रोटिक कहा जा सकता है, लेकिन ये नहीं कह सकते कि ये बेस की तरह बिहेव करेगा, ठीक है ना। तो थर्ड वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, ठीक है ना। आगे चलिए, at isoelectric point amino acid have maximum sorry minimum solubility मान, सही बात है। जब आयंस होते हैं, अगर पूरा कंप्लीटली एक पर्टिकुलर आयन की फॉर्म में होता है तो उस कंडीशन में इलेक्ट्रोफोरेसिस का प्रोसेस होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा हो जाएगी। तो यहाँ पे ऐसा नहीं होगा क्योंकि कंसंट्रेशन मैक्सिमम आएगा तो कैटायन और एनायन की सांद्रता आपके पास इक्वल आएगी और कैटायन एंड एनायन की कंसंट्रेशन इक्वल आएगी, जिसका मतलब आपके पास सॉल्युबल, सॉल्युबिलिटी जो होगी इस कंडीशन पे आपके पास क्या होगी, मिनिमम होगी, ठीक है बेटा। तो इसका आंसर जो आएगा बेटा फर्स्ट सेकंड एंड फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलिए अगला प्रॉब्लम देखो, सिंपल प्रॉब्लम है ग्लोबुलर प्रोटीन प्रेजेंट इन, देखो सेलुलोज तो प्रोटीन है ही नहीं, ठीक है ना। बात करते हैं ब्लड, ब्लड की अगर बात करते हो ब्लड में आपके पास क्या होता है, हीमोग्लोबिन होता है, और हीमोग्लोबिन एक तरह से क्या है, ग्लोबुलर प्रोटीन है। मिल्क भी, अ, में भी ग्लोबुलर प्रोटीन होता है और एग्स में भी ग्लोबुलर, एग्स में एल्बुमिन होता है जिसमें ग्लोबुलर प्रोटीन प्रेजेंट होती है, तो इसमें ज्यादा कुछ दिमाग लगाने की आपको जरूरत नहीं, ठीक है। आगे चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए, यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, reaction is assumed to involve nitrene intermediate then possible product कौन कौन से हो सकता है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम, थोड़ा सा अलग टाइप का प्रॉब्लम है। यहाँ पे आई है एन ए एन थ्री, अब यहाँ पे एन ए एन थ्री का अगर स्ट्रक्चर बनाओगे तो N A N three, N A N three में न्यूक्लियोफाइल जो होगा वो एन थ्री माइनस होगा, और एन थ्री माइनस में आपके पास अगर स्ट्रक्चर की अगर बात करो तो यहाँ पे स्ट्रक्चर इस तरीके से होगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज और इस जगह पे आपके पास क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव में माइनस टू का चार्ज आएगा, ठीक है ना। अब देखो ये वाला अगर न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव करता है तो इस जगह पे अटैक करेगा, इसको हटा देगा, ठीक है। इसको हटाएगा तो यहाँ पे आपके पास क्या बन जाएगा, सी एच टू और यहाँ पे एन, और यहाँ पे आपके पास एन आएगा तो इसका मतलब यहाँ पे ये हुआ कि यहाँ पे एन ट्रिपल बॉन्ड एन, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज एक नेगेटिव चार्ज यहाँ पे बच जाएगा। अब देखो नाइट्रीन इंटरमीडिएट की तरफ बिहेव करता है तो नाइट्रीन कब बनेगा, जब एन टू यहाँ से हट जाएगा, मतलब नाइट्रोजन जो है वहां से हट जाएगा, और नाइट्रोजन हटेगा तो यहाँ पे क्या आएगा, पी एच, यहाँ पे एच एच है और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, नाइट्रोजन आएगा। अब देखो नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन की क्या होगी, डेफिशिएंसी होगी, क्योंकि नाइट्रोजन का ऑक्टेट यहाँ पे कंप्लीट नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे कोशिश करेगा नाइट्रोजन का ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए। नाइट्रोजन का ऑक्टेट कंप्लीट होने के लिए या तो ये वाला ग्रुप माइग्रेट होगा, ये वाला ग्रुप माइग्रेट होगा तो ये इलेक्ट्रॉन इधर की तरफ आएंगे, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, पी एच, ये वाला क्या बचेगा, सी एच डबल बॉन्ड, और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, एन एच। या फिर ऐसा भी तो हो सकता है कि पी एच माइग्रेट कर ले, और अगर पी एच माइग्रेट करता है तो इस कंडीशन में आपके पास कौन सा बनता है, यहाँ पे क्या बचेगा, सी एच टू, और यहाँ पे क्या आएगा, डबल बॉन्ड एन, और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, पी एच। मतलब ये वाले दो प्रोडक्ट आपके पास बन जाएंगे। और ये वाले जो ऑप्शन मैच कर रहा है, एक तो आपके पास किसमें करा फर्स्ट के अंदर, और एक आपके पास किसमें करा है थर्ड के अंदर बन रहा है, तो आपका आंसर जो आएगा सेकंड एंड थर्ड वाला आ जाएगा, ठीक है भाई।
नेक्स्ट प्रॉब्लम चलिए, देखो क्या कह रहा है कि पार्किंसन डिसीज है, कोई एक बीमारी है पार्किंसन टाइप की, ठीक है ना, इसमें ड्रग के रूप में इसकी उपचार के लिए, फिर ट्रीटमेंट के लिए ड्रग के रूप में हम यहाँ पे क्या यूज कर रहे हैं, डोपामिन का यूज कर रहे हैं। तो आपको ये डोपामिन का स्ट्रक्चर देकर डोपामिन के बारे में आपको बताना है, ठीक है ना। क्या बताना है, it can exist only in optically active form. देखो क्या यहाँ पे कायरल कार्बन आ रहा है, यस यहाँ पे कायरल कार्बन आ रहा है, कायरल कार्बन आ रहा है तो इसका मतलब क्या होगा, ऑप्टिकली एक्टिव फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। तो ये वाली बात क्या है, सही। आगे देखो, one mole with react with three mole of NH2 form salt. अब ये बात करते हैं सॉल्ट के साथ, NaOH बेस है, बेस का काम क्या होता है, H प्लस को लेना, ठीक है ना। तो इसका अगर मैं एक मोल लेता हूं तो NaOH के कितने मोल की जरूरत पड़ेगी ये चेक करते हैं। तो NaOH बेस को, NaOH का काम क्या है, H प्लस को एब्स्ट्रैक्ट करना, तो मतलब NaOH बेस है तो एसिड के साथ रिएक्शन करेगा। तो एसिडिक हाइड्रोजन यहाँ पे कितना आ रहा है, एक तो ये वाला आ रहा है, ठीक है ना, दूसरा आपके पास ये वाला और तीसरा आपके पास ये वाला आ रहा है। तो मतलब आपके पास क्या है, अगर एक मोल इसका अगर लेता हूं तो NaOH के कितने मोल की जरूरत पड़ेगी, तीन मोल की जरूरत पड़ेगी। तो सेकंड वाली बात आपके पास क्या है, सही, ठीक है ना। आगे देखिए, it can exist at zwitterion in aqueous solution. देखो एक्वस सॉल्यूशन लेते हो तो जाहिर सी बात ये बेस है, बेस का काम क्या होता है, H प्लस को लेना, और H प्लस को लेना तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, C H two C H, ये वाला क्या है, एन एच थ्री पॉजिटिव आ जाएगा, और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, सी ओ माइनस आएगा, ये वाला बन जाएगा, और ये वाला एक तरह से क्या है, ज्यूटर आयन है, तो ये वाली बात भी आपके पास क्या होगी, सही हो जाएगी। आगे क्या है, it gives nitroso compound treatment with H N two. यहाँ पे थोड़ा सा बात थोड़ी सी ध्यान रखने वाली है कि अगर आप नाइट्रोसो कंपाउंड लेते हो, देखो पहले तो मैं आपको बताऊं, अगर टू डिग्री अमीन दे रखा होता, क्या दे रखा होता, two degree amine, two degree में अमीन को अगर एच एन ओ टू के साथ रिएक्शन कराता तो उस कंडीशन में यहां से एच टू हट जाता और यहां से एच टू हट जाता, तो इसका मतलब यहां पे टू डिग्री एन नाइट्रोसो अमीन का फॉर्मेशन हो जाता। तो यहां पे देखो ये वाला अमीन जो है वो वन डिग्री अमीन, और वन डिग्री अमीन है तो वन डिग्री अमीन के केस में ऐसा नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे ये वाली बात तो सही, लेकिन एक चीज और भी ध्यान रखिए, यहाँ पे फिनॉल भी दे रखा है। तो जब आपके पास फिनॉल का केस लेते हो तो एक बात ध्यान रखिए, आपने एक रिएक्शन पढ़ी होगी कि अगर मैं फिनॉल लेता हूं, ठीक है ना, अगर मैं फिनॉल के एच एन ओ टू के साथ रिएक्शन करता हूं तो यहाँ पे एनओ पॉजिटिव क्या करता है, इलेक्ट्रोफाइल की तरफ बिहेव करता है, और एनओ पॉजिटिव इलेक्ट्रोफाइल की तरफ बिहेव करता है तो मेजर कहां पे, पैरा पोजिशन पे OH आएगा, तो पैरा पोजिशन सॉरी एनओ आ जाएगा, तो एन डबल बॉन्ड ओ आ जाता है, ठीक है। तो वैसे देखा जाए तो यहाँ पे नाइट्रोसो प्रोडक्ट बन रहा है, लेकिन ये ज्यादा स्टेबल नहीं होती, तुरंत क्या हो जाता है, टोटोमराइज हो जाता है, और तुरंत टोटोमराइज होकर किसमें कन्वर्ट हो जाता है, डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पे एनओएच के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। इसलिए हम यहाँ पे ऐसा नहीं कहेंगे कि एन नाइट्रोसो कंपाउंड बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पे फिनॉल है और फिनॉल की पैरा पोजिशन यहाँ पे खाली है, या फिर ऐसा हो सकता है पैरा नहीं तो और तो भी खाली है, तो उस कंडीशन में आपके पास क्या हो सकता है कि ये वाला बन तो सकता है, लेकिन ये वाला जो आगे है वापस फर्दर क्या हो जाएगा, टोटोमराइज हो जाएगा, और टोटोमराइज होगा तो ये वाला कंपाउंड बन जाएगा। तो फोर्थ ऑप्शन दे रखा है it gives nitroso compound on treatment with H N two, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, बाकी तीनों स्टेटमेंट आपके पास क्या हो जाएंगे, सही स्टेटमेंट हो जाएंगे, ठीक है भाई।
नेक्स्ट चलिए अगला प्रॉब्लम देखिए क्या कह रहा है, which of the following represent major product, ठीक है ना, आपको बताना है मेजर प्रोडक्ट कौन सा है। देखो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये वाली जो रिएक्शन है बैकमन रीअरेंजमेंट की रिएक्शन है, और बैकमन रीअरेंजमेंट में ये पहले lone pair of electron H plus को लेगा, एच टू पॉजिटिव बनेगी, यहाँ से एच टू हट जाएगा, और जहां से एच टू हट जाएगा इसके ऑपोजिट वाला जो है वो यहाँ पे माइग्रेट कर लेता है। जो ऑपोजिट वाला माइग्रेट जहाँ पे लिविंग ग्रुप हटता है उसके जस्ट एंटी डायरेक्शन वाला यहाँ पे माइग्रेट करता है, चाहे वो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग हो चाहे वो इलेक्ट्रॉन, अ, विड्रॉविंग हो। ये बात जरूर है कि अगर इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग हो तो उसकी रिएक्टिविटी क्या होगी, ज्यादा होगी। बाकी इन जनरल आप इन जनरल नहीं हमेशा ध्यान रखिए कि एंटी वाला ही माइग्रेट होगा, ठीक है ना। तो अब ये वाला माइग्रेट होगा तो यहाँ पे आपके पास क्या बन जाएगा, देखो सी एस थ्री, और यहाँ पे आपके पास बेंजीन रिंग है, और यहाँ पे सी, और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड एन, और यहाँ पे क्या आएगा सी एस थ्री। फिर उसके बाद में एच टू यहाँ पे अटैक कर लेता है, और एच टू अटैक करे तो यहाँ पे क्या आ गया ओ एच, ओ एच आने के बाद इसका क्या करोगे, टोटो कराओगे, तो टोटोमराइज कराओगे तो यहाँ पे आपके पास क्या बन जाएगा C double bond O N H C S three का फॉर्मेशन होगा, मतलब ये वाला कंपाउंड बन जाएगा। मतलब पहली वाली बात सरासर क्या है, सही। दूसरी वाली बात करते हैं, दूसरी रिएक्शन, तो पहला स्टेटमेंट तो क्या हो गया, सही हो गया। सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं, पी एच आई। देखो ऐसी कंडीशन में जब डबल बॉन्ड आ रहा हो, अल्कीन आ रहा हो और अल्कीन में एक ही कार्बन पे हाइड्रोजन हो और लिविंग ग्रुप प्रेजेंट हो और स्ट्रॉन्ग बेस दे रखा हो, तो यहाँ पे रिएक्शन में मैकेनिज्म कैसे होता है, पहले तो ये बेस क्या करता है, एच प्लस को लेता है, ठीक है ना, और एच प्लस को लेगा तो यहाँ पे सी डबल बॉन्ड सी, सुनना मेरी बात को, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आएगा और यहाँ पे यथावत जैसा दे रखा था यहाँ पे सी एस थ्री और यहाँ पे पी एच और यहाँ पे सी एल आएगा, ठीक है ना। अब होता क्या है कि ये वाला जो है वो यहाँ से लिविंग ग्रुप हटना चाहता है, अब ये हटना चाहेगा तो इस कार्बन पर इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी क्रिएट हो जाएगी, और इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी क्रिएट होगी तो ये जो ऑपोजिट वाला ग्रुप जो है वो वहां पे इलेक्ट्रॉन की भरपाई के लिए यहाँ पे ये वाला ग्रुप माइग्रेट कर लेगा और ये इलेक्ट्रॉन पेयर यहाँ पे आएगा। तो यहाँ पे कंपाउंड जो बनेगा P C triple bond C, और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, ये बेंजीन रिंग आ गई, और यहाँ पे आपके पास क्या बन जाएगा, सी एस थ्री बन जाएगा, मतलब ये वाला प्रोडक्ट आपके पास बन जाएगा। तो आपके पास सेकंड वाली बात भी क्या है, सही। आगे चलिए, अगर मैं थर्ड वाली बात करूं तो ये तो हॉफमन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन है। तो हॉफमन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन के अंदर क्या होता है, एमाइड डायरेक्ट किसमें कन्वर्ट होता है, C double bond O C H two group, ये सी डबल बॉन्ड हट जाएगा तो यहाँ पे P H N H two का फॉर्मेशन होगा। तो थर्ड वाली बात भी सही है, लेकिन ये हम यहाँ पे ये वाला दे रखा है, ठीक है ना। अब इसके अंदर क्या हो सकता है, देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूं डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे N O H plus B R two, देखो वैसे तो ये वाला रिएजेंट जो है वो हेलोपम टेस्ट में यूज होता है, और हेलोपम टेस्ट में आपके पास क्या होता है, C double bond O C S three group होना चाहिए, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, तो ज्यादा से ज्यादा यहाँ पे क्या होगा, हेलोजिनेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा बड़ा, अल्फा पोजिशन पे हेलोजिनेशन हो, जरूर हो जाएगा, लेकिन ये वाला प्रोडक्ट किसी भी हालत में नहीं बन पाएगा, इसलिए आपका आंसर फोर्थ वाला गलत होगा। तो इसका answer first second and third वाला आ जाएगा, ठीक है भाई।
नेक्स्ट चलिए, which of the following species contain at least one atom that violate octet rule. आपको ये बताना है कि कौन सी स्पीसीज जिसमें कम से कम एक परमाणु जो है अष्टक के नियम की पालना नहीं करता है। देखो यहाँ पे देखो ऑक्सीजन की अगर बात करो तो ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड बना रहा है, वैसे ये ऑक्सीजन डबल बॉन्ड बना तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट होता है, तो इसमें ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं तो इस वजह से ये पालना नहीं करेगा। बात करते हैं XeF2 की। XeF2 में ध्यान दे, XE के पास ऑलरेडी 8 इलेक्ट्रॉन होते हैं और अगर फ्लोरीन के साथ बॉन्ड बनाएगा तो यहाँ पे टोटल इलेक्ट्रॉन कितना आएंगे, 2 और शेयर हो गए तो टोटल इलेक्ट्रॉन 10 हो जाएंगे। तो इसका मतलब ये भी ऑक्टेट के नियम की पालना नहीं करता, ठीक है ना, ये भी ऑक्टेट के नियम की पालना नहीं करता। PCl5 है और PCl5 का स्ट्रक्चर की अगर बात करूँ ना मैं, तो आपको मालूम होना चाहिए यहाँ पे देखो 2 2 4 2 6 2 8 2 10, 10 इलेक्ट्रॉन, जबकि ऑक्टेट के लिए कितने चाहिए 8, तो ये भी गलत है। और SF6 के अंदर भी देखा जाए तो आपको पता है कि SF6 का स्ट्रक्चर अगर आप बनाओगे तो यहाँ पे टोटल इलेक्ट्रॉन 2 2 4 2 6 2 8 2 10 11, सॉरी 12 इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे और 12 इलेक्ट्रॉन यहाँ पे हो जाएंगे तो ये भी अष्टक के नियम की पालना नहीं करेगा। मतलब कौन उल्लंघन करता है तो ये भी करेगा, ये भी करेगा और थर्ड वाला और फोर्थ वाला चारों ही क्या कर लेंगे बेटा, उल्लंघन कर लेंगे, ठीक है। तो बेटा अगला प्रॉब्लम देखिए क्या कह रहा है, आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, ठीक है ना। तो पहले देखो S प्लस पी वाई, दो ऑर्बिटल दे रखे S और P Y, two hybridised orbital बनाते, सही बात है। दो ऑर्बिटल जब आपस में मिलते हैं तो हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल जो बनेंगे वो कितने बनेंगे आपके पास, 2 के बराबर बनेंगे। अब ये किस प्लेन के अंदर बनेंगे ये आपको देखना है, ठीक है ना। तो देखिए यहां पे मैं क्या करता हूं, चलो देखिए यहां पे क्या करें एस प्लस पी वाई, ठीक है ना। तो मैं क्या करता हूं पी वाई डायरेक्शन लेता हूं, ठीक है ना। ये एक्स डायरेक्शन है, वाई डायरेक्शन है, जेड डायरेक्शन, ठीक है ना। पी वाई इस डायरेक्शन में होगा, ठीक है ना। और हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल जो बनेगा तो इसके साथ ओवरलैपिंग इफेक्ट जो होगी वो किस कौन से डायरेक्शन में होगी, एस के साथ वाई डायरेक्शन में होगी, ठीक है ना। तो हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल जो बनेगा वो वाई डायरेक्शन में बनेगा और ये वाला जो प्लेन होगा वो कौन सा होगा, ये तो जेड है और ये क्या है, वाई है, तो इसका मतलब वाई जेड प्लेन के अंदर बनेगा। मतलब दोनों हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल जो बनेंगे वो वाई जेड प्लेन के अंदर बन जाएंगे। नेक्स्ट देखिए टू एस प्लस पी एक्स को लेता हूं, ठीक है ना। तो दो एटॉमिक ऑर्बिटल मिले तो जाहिर सी बात है हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल कितने बनेंगे, दो बनेंगे। तो two S P hybridised orbital lying in X Z plane. अब प्लेन कौन सा वो चेक कर लेते हैं, ये एक्स डायरेक्शन है, और ये वाई डायरेक्शन है। हम कौन सा ले रहे हैं? एक्स डायरेक्शन में। तो अगर मैं पी एक्स लेता हूं तो जाहिर सी बात है इफेक्टिव ओवरलैपिंग जो होगी वो एक्स डायरेक्शन में होगी, ये वाला। तो ये वाला जो है बेसिकली आपके पास क्या बनेगा, आपके पास हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल जो बनेगा वो कौन सी डायरेक्शन में बनेगा, इस डायरेक्शन में एक्स एक्सिस के अलोंग बन जाएगा। और ये वाला जो प्लेन होगा ना वो आपके पास प्लेन कौन सा होगा, ये तो एक्स डायरेक्शन है, ये वाई और ये वाली कौन सी होगी, जेड, तो इसका मतलब एक्स जेड प्लेन में होगा। तो पहली बात सही और सेकंड बात भी सही। थर्ड देखिए आपके पास क्या है, S P X and Z, ठीक है ना। तो तीन हाइब्रिडाइज, तीन एटॉमिक ऑर्बिटल है, तो हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल कितने बनेंगे, तीन बन जाएंगे आपके पास, ठीक है ना। अब इसका प्लेन की चेक करें तो अब यहाँ पे P X and P Z है, तो P X and P Z इसका मतलब कौन सा प्लेन होगा, एक्स जेड प्लेन आपके पास आ जाएगा। तो ये भी बात क्या है, सही है। फिर आगे देखो एस प्लस पी वाई, जब पी वाई जो है तो एस प्लस पी वाई मिलके कितने बनेंगे, दो हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल बना देंगे क्योंकि दो एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में कंबाइन हो रहे। और आगे आपके पास क्या है, किसके अलोंग में बने, तो मैंने आपको बताया था ना कि वाई डायरेक्शन में बनेगा, तो इसका मतलब क्या होगा, ये भी बात क्या हो जाएगी, सही होगी, क्योंकि वाई डायरेक्शन में आपके पास क्या बन जाए, हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल लाई कर रहा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखिए बेटा, अगला प्रॉब्लम, नाइन्थ वाला प्रॉब्लम देखिए, आपके पास पोटेंशियल एनर्जी कर्व दे रखा है, ठीक है ना। तो ये आपने पढ़ा होगा पोटेंशियल एनर्जी कर्व के बारे में पहले, ठीक है ना। क्या कह रहा है, a zero of energy when two H atoms are separated by great distance, ठीक है ना, बहुत ज्यादा डिस्टेंस हो जाएगी तो ये एक तरह से पोटेंशियल एनर्जी का जीरो रेफरेंस है। बहुत ज्यादा जब डिस्टेंस हो जाएगी तो ये ग्राफ अप्रोक्सीमेटली इस लाइन के अलोंग हो जाएगा, तो इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। तो पहली बात तो क्या है, सही। फिर बाद में ये drop in potential energy as two H atom approaches इधर, तो जब एच एटम एक दूसरे के नजदीक आएंगे तो उसके बीच में अट्रैक्शन होगा, और अट्रैक्शन होता है जब बहुत बहुत अलग लार्ज डिस्टेंस पे जब एच दोनों एटम एच के पड़े हैं, जब ये नजदीक नजदीक आएंगे तो उस समय आपके पास क्या होगा, अट्रैक्शन होगा। अट्रैक्शन होने की वजह से पोटेंशियल एनर्जी में क्या होगा, डिक्रीमेंट होगा। तो पोटेंशियल एनर्जी देखो यहाँ पे धीरे धीरे क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो यहाँ पे आपके पास सेकंड में क्या, ड्रॉप इन पोटेंशियल एनर्जी का मतलब क्या हुआ, पोटेंशियल एनर्जी में क्या होगा, डिक्रीमेंट होगा। तो सेकंड वाली बात सही है। फिर क्या कह रहे हैं, when state H2 molecule is form internucleus distance is about 74 picometer. देखो जब ये सी पॉइंट पे अप्रोच करेगा उस कंडीशन पे पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू क्या होगी, मिनिमम। और जब भी पोटेंशियल एनर्जी की मिनिमम, पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम हो तो स्टेबिलिटी क्या होगी, मैक्सिमम। और अगर स्टेबिलिटी मैक्सिमम होगी तो उस दौरान इस जगह पे आपके पास H प्लस H आपस में कंबाइंड होके क्या बनाएगा, H2 molecule का फॉर्मेशन करेगा, जिसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, मिनिमम, एंड स्टेबिलिटी क्या होगी, मैक्सिमम। तो थर्ड वाली बात भी क्या है, सही। अच्छा, इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस कहां पे बन रहा है, ये वाली डिस्टेंस कितनी आ रही है, 74 पिकोमीटर, और यहाँ पे भी आपके पास कितना दे रखा है, 74 पिकोमीटर दे रखा है। तो थर्ड वाली बात भी क्या है, सही। नेक्स्ट चलिए, and increase in potential energy as the atom approaches more close. अब एटम और ज्यादा नजदीक आएंगे, जब मॉलिक्यूल बन चुका होगा और ज्यादा नजदीक अगर लेके आ रहा हो तो उस समय आपके पास न्यूक्लियर फोर्स, सॉरी एक तरह से आप ऐसे कह सकते हो रिपल्सिव फोर्स जो है प्रोटॉन और प्रोटॉन का, वो आपके पास क्या होगा, डोमिनेट हो जाएगा। तो रिपल्सिव फोर्स डोमिनेट होगा, इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी में क्या होगा, इंक्रीमेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे यही चीज कह रहा है, तो फोर्थ वाली बात भी आपके पास क्या हो जाएगी, बड़ा सही हो जाएगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलिए अगला, which of the following statement regarding Cl2, Cl2 के बारे में बताना। देखो Cl2 का स्ट्रक्चर आप बनाओगे, यहाँ पे दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ठीक है ना, ये वाला बेंट स्ट्रक्चर होगा। तो सेकंड स्टेटमेंट शेप जो होगा बेंट होगा। अच्छा प्लेनर होगा कि नहीं होगा? अगर मैं यहाँ पे ये पूरा प्लेन लेता हूं तो ये वाला एटम और ये वाले एटम और तीनों के तीनों एक ही प्लेन के अंदर लाएंगे, लोन पेयर को यहाँ पे कंसिडर नहीं करना भाई, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक, एक ही प्लेन के अंदर लाई करेंगे, इस वजह से ये मॉलिक्यूल जो होगा वो क्या होगा, प्लेनर होगा। अच्छा O atom is sp3 hybrid, अगर इसमें हाइब्रिडेशन स्टेट की बात करूं तो दो लोन पेयर आ रहे हैं और दो सिग्मा बॉन्ड आ रहे हैं, तो स्टेरिक नंबर जो है वो चार है, चार का मतलब क्या होगा, इसकी हाइब्रिड स्टेट क्या आएगी, तो sp3 के बराबर आएगी। थर्ड वाली बात क्या है, सही है। फोर्थ क्या है, मोलिक्यूल इज नॉन प्लेनर। अब ये प्लेनर बता दिए, नॉन प्लेनर हो ही नहीं सकता, तो फोर्थ वाली बात क्या हो जाएगी, गलत, ठीक है। नेक्स्ट चलिए इलेवेंथ प्रॉब्लम क्या कह रहा है, which of the following can be calculate on based on Born Haber cycle. तो आपने Born Haber cycle chemical bonding में आपने पढ़ा ही होगा। तो बॉर्न हबर साइकिल बेसिकली हमने जब आयनिक बॉन्ड का फॉर्मेशन किया था उस दौरान हमने पूरे चीजों को डिटेल में बताया था, तो वहां पे हाइड्रेशन एनर्जी का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता था, ठीक है ना। बाकी सबका जैसे लेटिस एनर्जी का होता था, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का होता था, आयनेशन एनर्जी का होता था, तो मतलब इन तीनों को तो कैलकुलेट कर सकते हो, लेकिन हाइड्रेशन एनर्जी का वहां पे कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता था, क्योंकि आयनिक बॉन्ड के लिए हाइड्रेशन एनर्जी की कोई रिक्वायरमेंट नहीं, वाटर की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती। इस वजह से फर्स्ट सेकंड एंड फोर्थ को कैलकुलेट कर सकते हो, थर्ड वाले को कैलकुलेट नहीं कर सकते, ठीक है भाई। ट्वेल्थ प्रॉब्लम देखिए क्या कह रहा है, आपको बताना है कि चार कंपाउंड दे रखे, इस कंपाउंड में किसके अंदर आयनिक बॉन्ड भी प्रेजेंट है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी प्रेजेंट है, कोवलेंट बॉन्ड भी प्रेजेंट है और कोवलेंट पाई बॉन्ड भी प्रेजेंट है, ठीक है ना। अब NH4Cl की अगर बात करूं तो NH4Cl के अंदर दो पार्ट, NH4Cl positive और Cl negative, ionic bond इन दोनों के अंदर मौजूद है। NH4 positive की बात करूं तो NH4 positive के अंदर H plus एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड तो होगा, लेकिन आपके पास ये वाला कोवलेंट पाई बॉन्ड यहाँ पे मौजूद नहीं होगा, इसलिए ये वाला आंसर नहीं आएगा। बात करते हैं सेकंड की, NaNO3 की अगर बात करूं तो NaNO3 में Na प्लस है और NO3 minus के बीच में आयनिक बॉन्ड होगा। NO3 minus के स्ट्रक्चर की अगर बात करें ना तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होगा, यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, कोऑर्डिनेट बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे आपके पास इस तरीके से आएगा, तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी है, आयनिक बॉन्ड इन दोनों के बीच में ही है, पाई बॉन्ड भी आ रहा है और सिग्मा बॉन्ड भी आ रहा है, तो ये वाला सही हो जाएगा। थर्ड वाली बात करूं तो थर्ड वाले में तो H two S O four coordinate bond होगा, लेकिन वहां पे कोई आयनिक बॉन्ड प्रेजेंट नहीं होगा भाई, ठीक है ना, क्योंकि वो डायरेक्टली किसके साथ, अगर वाटर होता है यहाँ पे तो वाटर के अंदर ही जरूर हमें ऐसे कह सकते हैं कि H plus और SO4 minus two के बीच में आयनिक बॉन्ड होगा, लेकिन इसमें पूरे के पूरे कोवेलेंट बॉन्ड है तो ये भी नहीं होगा। NaN3 की बात करूं, ध्यान दे भाई, NaN3 के अंदर बात करें तो N positive N3 minus, ठीक है ना, इन दोनों के बीच में आयनिक बॉन्ड मौजूद होगा। बात करते हैं N3 minus के स्ट्रक्चर की, तो N3 minus की अगर बात करूं तो N3 minus में यहाँ पे आपके पास क्या है, ट्रिपल बॉन्ड है। N3 इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पे टोटल इलेक्ट्रॉन कितने आ रहे हैं, वैसे पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन माइनस आ रहे इसलिए छह इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन हो गए तो दो इलेक्ट्रॉन की कमी, एक माइनस चार्ज, इसलिए ये इलेक्ट्रॉन पेयर दे देगा, और इलेक्ट्रॉन पेयर दे देगा तो इसका मतलब यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, कोवेलेंट सिग्मा बॉन्ड भी है, कोवेलेंट पाई बॉन्ड भी प्रेजेंट है, और आयनिक बॉन्ड Na plus और N3 minus के बीच में है ही है, सोचने की बात ही नहीं है। तो इसका मतलब क्या होगा, फोर्थ वाला आंसर भी आपका सही हो जाएगा, ठीक है भाई। नेक्स्ट चलिए बेटा आगे देखिए, यहाँ पे क्या पूछा गया है कि सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर बताना है। फर्स्ट की बात नहीं कर रहा, फर्स्ट तो आप डायरेक्टली बता सकते हैं, सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी। तो सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू कैसे चेक करोगे आप, आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो देखो Al की अगर बात करो और Mg में दोनों में कंपैरिजन की अगर बात करो, सुनाई Al का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन S2p1 होगा, ठीक है ना, इसका जो होगा S2, एक इलेक्ट्रॉन आप यहां से हटा दो, एक इलेक्ट्रॉन हटाओगे तो S2p0 आएगा, और यहां पे आपके पास क्या आएगा S1। S1 से इलेक्ट्रॉन को हटाना easy as compare to S2 के मुकाबले में, यहाँ पे S2 से इलेक्ट्रॉन को हटाना पड़ेगा, यहाँ पे S1 को हटाना पड़ेगा, इसलिए आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू, सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू की अगर बात करूं तो एल्यूमिनियम की ज्यादा होगी एज कंपेयर टू किसके मुकाबले में, मैग्नीशियम के मुकाबले। तो फर्स्ट वाली बात सरासर सही। बात करते हैं टेलुरियम एंड एंटीमनी, देखो नाना पापा आंसू सब बीमार, ये तो आपने पढ़ा होगा, और यहाँ पे क्या है उ स से टीपो, ठीक है ना, ये वाला, तो ये वाला दोनों आ रहे हैं, ठीक है ना, एंटीमनी एंड आप पास किसकी बात करें, टेलुरियम की बात कर रहा है। अब देखो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, टेलो एसबी का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है S2p3 होगा, और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वो आपके पास S2p4 के बराबर होगा। देखो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन को तो आप हटा दीजिए, S2p1 आ गया, सॉरी P2 आ गया, और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा S2p3 आया। बात करते हैं हम सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू की, तो सेकंड आयनाइजेशन वैल्यू एक इलेक्ट्रॉन पहले से हटा चुके हो, उसके बाद में आप क्या करोगे, इलेक्ट्रॉन को हटाओगे, तो P3 से इलेक्ट्रॉन को हटाना मुश्किल होगा एज कंपेयर टू P2 के मुकाबले में। इस वजह से आपके पास क्या होगा, टेलुरियम की सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू SB से क्या होगी, ज्यादा होगी। तो फर्स्ट एंड सेकंड बात सही। बात करते हैं Fe and Fe plus three plus one की। देखो Fe है, Fe plus one है, पहला इलेक्ट्रॉन हटाओगे तो Fe plus one आएगा, और यहां से क्या आएगा Fe plus two आएगा। अब देखो दूसरा इलेक्ट्रॉन हटाओगे, जरा ध्यान दे, यहाँ पे स्टेबिलिटी का कोई फैक्टर देखना ही नहीं आपको, आपको कहते हैं प्लस टू से इलेक्ट्रॉन को हटा रहे हो, एक प्लस वन से हटा, तो प्लस टू से इलेक्ट्रॉन को हटाना क्या होगा, ज्यादा मुश्किल होगा, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज ज्यादा, पॉजिटिव से इलेक्ट्रॉन को हटाना मुश्किल होगा, इस वजह से आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू इसकी ज्यादा होगी, मतलब सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू Fe plus one की ज्यादा हो गया as compare to Fe plus three की, यहाँ पे उल्टा दे रखा है, तो ये वाला आपके पास क्या होगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं किसकी, फोर्थ वाले ऑप्शन की। देखिए फोर्थ वाला ऑप्शन देखो, ये तो आपको पता है बाल गंगाधर इंदिरा तिलक, ठीक है ना, और यहाँ पे क्या है, बेटा मांगे कन्या सुंदर, ठीक है ना, बाप राजी। ये यहाँ पे बात कर रहा है एस आर एन इंडियम की, ठीक है ना। तो इंडियम एंड स्ट्रॉन्शियम की बात करूं, देखो strontium S two P zero, S two का कॉन्फ़िगरेशन है, इंडियम का, इसका इंडियम का कॉन्फ़िगरेशन होगा एस टू पी वन, ठीक है ना। फर्स्ट इलेक्ट्रॉन हटा के तो एस टू पी जीरो आएगा, इसमें फर्स्ट इलेक्ट्रॉन होगा S two P S one आ जाएगा। अब देखो एस टू से इलेक्ट्रॉन को हटाना मुश्किल है, एस वन से इजीली हटा सकते हो। एस टू से इलेक्ट्रॉन को हटाना मुश्किल है तो इसका मतलब इसकी आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू क्या आएगी, सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू क्या आएगी, इंडियम की एस आर से ज्यादा होगी। जबकि अगर फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू की बात करें ना तो एस आर की इंडियम के मुकाबले में क्या होगी, ज्यादा। तो ये वाला स्टेटमेंट क्या है, सही। तो ये अपन ने सही बताया था, ये गलत है, ये भी सही और ये भी आपके पास क्या होगा बेटा, सही वाला हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलिए, अगला प्रॉब्लम, ये इंटीजर टाइप की प्रॉब्लम है, ध्यान दीजिए। पहला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, निम्न दिए गए यौगिक में कितने प्राथमिक एलिफेटिक अमीन और द्वितीयक अमीन में विभेद कर सकते हैं। आपको बताना है 1 degree amine and 2 degree amine को कैसे डिस्टिंग्विश किया जा सकता है, ठीक है। तो देखो 1 डिग्री अमीन में ये वाला यूज कर सकते हैं भाई, कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर 1 डिग्री अमीन की अगर बात करूं तो 1 डिग्री अमीन में ध्यान रखें N A N O two plus साथ में एस एल के केस में नाइट्रोजन गैस मुक्त करता है, जबकि 2 डिग्री अमीन एन नाइट्रोसामीन का फॉर्मेशन करता है, नाइट्रोजन गैस मुक्त नहीं करता। तो ये वाला आपके पास स्टेटमेंट सही है। सेकंड वाली बात करें, ये वाली देखो 1 डिग्री अमीन जो है वो कार्बिल अमीन टेस्ट दे देगा, जबकि 2 डिग्री अमीन कार्बिल अमीन टेस्ट नहीं दे पाएगा, इसलिए सेकंड वाले का यूज कर सकते हैं। थर्ड वाला ये तो हिंसबर्ग रिएजेंट है, तो हिंसबर्ग रिएजेंट का तो आपको स्टैंडर्ड आपको पहले से पता है, स्टैंडर्डली कि आपको मालूम है कि ये वाला जो है 1 degree amine, 2 degree amine and 3 degree amine को डिस्टिंग्विश करने में काम आता है। 1 डिग्री अमीन के 3 डिग्री अमीन के साथ हिंसबर्ग रिएजेंट किसी भी टाइप की रिएक्शन नहीं करता है। 2 डिग्री अमीन के साथ रिएक्शन तो करता है लेकिन आगे OH माइनस के साथ रिएक्शन नहीं करता है, OH माइनस या फिर बेस के अंदर सॉल्युबल नहीं होता है। जबकि 1 डिग्री अमीन की अगर बात करें तो 1 डिग्री अमीन के अंदर ये वाला जो होगा बेसिकली आपके पास क्या होगा, पहले रिएक्शन करेगा और आगे बेस के साथ क्या होगा, सॉल्युबल हो जाएगा। इस वजह से इसको डिस्टिंग्विश करने में यूज कर सकते हैं। बाकी न्यूट्रल एपी थ्री का यूज नहीं कर सकते, लिटमस पेपर का कोई रोल नहीं क्योंकि दोनों के बेसिक कैरेक्टर है, और H two S O four का क्योंकि H two S O four base है, H two S O four acid है, और जबकि 1 डिग्री अमीन 2 डिग्री अमीन दोनों क्या है, बेस है, आपस में दोनों के साथ रिएक्शन हो जाएगी। अगर दोनों के साथ रिएक्शन हो जाएगी तो इसका मतलब वो डिस्टिंग्विश करने में काम नहीं आए, और दोनों के साथ रिएक्शन अगर नहीं भी होती तो भी डिस्टिंग्विश करने में काम नहीं ले सकते। डिस्टिंग्विश करने के लिए आपके पास कंडीशन क्या होनी चाहिए, एक रिएक्शन करना चाहिए और दूसरा आपके पास रिएक्शन नहीं करना चाहिए, ठीक है। ये वाला NaCl का आप वैसे ही यूज नहीं कर सकते। तो आपका इसका आंसर जो आएगा बड़ा वो आपके पास कौन सा आएगा, 3 आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, आपको ये बताना है, अब देखो स्ट्रक्चर बनाने पड़ेंगे इसमें, ध्यान दें। How many structure isomer possible for the molecular formula इतना will give positive carbonyl test. Carbonyl test के लिए कंडीशन क्या है, मैं वापस बता दूं तो कार्बोनिल टेस्ट के लिए क्या है, 1 डिग्री अमीन का होना जरूरी है। कौन सा, 1 डिग्री अमीन का होना जरूरी है। अब देखो ये वाला मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दे रखा है, हम केवल इसके स्ट्रक्चर बनाएंगे, कौन से वाले, 1 डिग्री अमीन वाले ही स्ट्रक्चर बनाएंगे। कौन से बनाएंगे, 1 डिग्री अमीन वाले। अब इसमें अगर देखो इसकी डीयू की वैल्यू कितनी आएगी, 0 आएगी, और अगर डीयू की वैल्यू 0 आएगी तो इसका मतलब कोई पाई बॉन्ड नहीं और कोई रिंग आपको कंसिडर नहीं करनी। बताइए स्ट्रक्चर, देखो स्ट्रक्चर बना देते, यहाँ पे देखो, यहाँ पे 1 2 3 4 एंड 5 कार्बन, 1 2 वन टू थ्री फोर फाइव, और यहाँ पे हमने क्या लिया, एन एच टू ले लिया। एक कंडीशन ये वाली आ गई, ठीक है ना। आगे देखते और पांच कार्बन की चेन लेते, एक दो तीन चार और पांच, हमने यहाँ पे एन एच टू जोड़ दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आगे चलिए बेटा, यहाँ पे तीसरा हमने यहाँ पे जोड़ दिया, ठीक है ना, तीन स्ट्रक्चर होगी। अब देखो बेटा, अगर मैं इसको यहाँ पे जोड़ता हूं एन एच टू को, तो यहाँ पे जोड़ने का मतलब और यहाँ पे जोड़ने का मतलब दोनों एक ही होगा, तो दो बार हम रिपीट करने की कोई जरूरत नहीं। अब देखिए मैं क्या करता हूं, इसकी ब्रांचिंग कर लेता हूं। ध्यान दे बेटा, अगर मैं इसकी ब्रांचिंग, टोटल कार्बन कितना आ रहा था पहले पांच कार्बन, अब मैं चार कार्बन की चेन लेता हूं। एक बात बताइए, चार कार्बन की चेन ले ली, एक दो तीन और चार, हमने यहाँ पे एन एच टू जोड़ दिया और यहाँ पे एक ऐसा ले लिया, ठीक है ना, एक इस तरीके से। मैं ऐसा भी कर सकता था, जरा ध्यान दे, एक दो तीन और चार, ये यहाँ पे लेके मैं इस तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकता था, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं होता क्योंकि ये वाला स्ट्रक्चर और ये वाला स्ट्रक्चर एक ही जैसा है, इसलिए आपके पास इस स्ट्रक्चर का कोई महत्व नहीं है। इस स्ट्रक्चर को आप यहां से क्या कर लोगे, एलिमिनेट कर लोगे। आगे देखिए, अब मैं इस सी एच थ्री को मैं यहाँ पे भी तो रख सकता हूं। देखिए एक दो तीन चार, और ये वाला आपके पास एन एच टू है, इस सी एच थ्री को मैंने यहाँ पे रख लिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये वाला स्ट्रक्चर आ गया। अब देखिए, अब मैं क्या करता हूं और फर्दर इनकी क्या कर लेता हूं, ब्रांचिंग कर लेता हूं, ठीक है ना। और फर्दर ब्रांचिंग के अंदर आपके पास टोटल कार्बन एक दो तीन ही लिए इस बार, ठीक है ना, और यहाँ पे आपके पास क्या है, एन एच टू। ये कंडीशन टोटल पांच कार्बन है, one two three four and five, N H two एक बार ऐसा ले लिया। आगे देखती है, अभी मैं इस कंडीशन को ही मैं ऐसे मॉडिफाई कर लूं तो वन टू थ्री है, इसको मैं दोनों को यहां पे लेता हूं, ठीक है ना। तो यहां पे कितना आएगा, one two three four and five, ठीक है ना, ये वाले आ गए, ठीक है, इस तरीके से। अब मैं ऐसे कर सकता हूँ, इस सी एच थ्री को मैं यहाँ पे ले लूं, देखिए यहाँ पे अगर लेता हूं तो एक यहाँ पे आएगा और एक यहाँ पे आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे लेता हूं तो one one two three four five, तो यहाँ पे आपके पास कितना आएगा, दो और तीन पांच कार्बन, ये वाले पांच कार्बन आ गए, ठीक है ना। तो टोटल किस कितने स्ट्रक्चर हो गए, one two three four five six seven and eight. तो इसका आंसर जो आएगा बेटा कौन सा आएगा, एट आंसर आ जाएगा। तो आप बना के देख लीजिए, हिट एंड ट्रायल का मेथड है, सिंपल तरीके, ज्यादा दिमाग लगाने की आपको कोई जरूरत नहीं, ठीक। आगे, how many polymers are thermoplastic polymer, आपको बताना है थर्मोप्लास्टिक POLYMER कौन कौन से। देखिए सबसे पहले बैकेलाइट की बात करो, बैकेलाइट थर्मोसेटिंग POLYMER है, ये नहीं होगा। पॉलीथीन, पॉलीथीन जो होगा वो बेसिकली आपके पास क्या होगा, थर्मोप्लास्टिक होगा। पॉलीस्टायरीन भी थर्मोप्लास्टिक होगा। ऑर्लॉन, ऑर्लॉन का मतलब पीएन, पान, मतलब पॉलीक्रिलोनाइट्राइल, ये भी थर्मोप्लास्टिक होगा। नाइलॉन नहीं होगा, नाइलॉन बेसिकली फाइबर्स के अंदर आते हैं, नाइलॉन ये भी फाइबर के अंदर आएगा। पीवीसी, पीवीसी इसके अंदर आएगा थर्मोप्लास्टिक के अंदर। बुनाइस, बुनाइस इलास्टोमर के अंदर आएगा, भाई जितने भी रबर होते हैं वो इलास्टोमर के अंदर आते हैं, तो ये नहीं होगा। बुनाइन भी क्या है, रबर है। और पॉलीएस्टर जो है वो किसके अंदर आते हैं, फाइबर के अंदर, तो ये भी नहीं होगा। तो आपके पास कौन कौन सा आ रहा है, वन टू थ्री, वापिस देख लेते हैं, वन टू थ्री एंड फोर, तो इसका आंसर क्या आएगा बेटा, फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है। टोटल आंसर चार आ जाएगा, ठीक है। चलो, नेक्स्ट देखिए, अब देखो total number of peptide linkage when N different acid from primary structure of protein. देखो जब एन डिफरेंट अमीनो एसिड आपस में कंबाइंड होके पॉलीपेप्टाइड के फॉर्मेशन करते हैं तो नंबर ऑफ पेप्टाइड लिंकेज होते हैं एन माइनस वन होते हैं, ठीक है ना। Number of peptide linkage N minus one. Amino acid कितने यूज हो रहे हैं, नाइन, तो नाइन में से एक गया, कितना बचा, आठ। तो टोटल पेप्टाइड लिंकेज जो होंगे वो कितने होंगे, आठ के बराबर, आंसर एट आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, bithionol is an antiseptic drug, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। How many chlorine atom are present in drug, इसमें आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगा, स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए। बायोथायोनल का स्ट्रक्चर बेसिकली कुछ इस तरीके से होता है, यहाँ पे आप पास OH और यहाँ पे आप पास क्या आ गया OH, सॉरी इधर आ गया OH, इधर की बाजू Cl, इस बाजू Cl, इधर की तरफ Cl और इसकी तरफ Cl। Chlorine परमाणु पूछे तो टोटल क्लोरीन परमाणु one two and three and four, total chlorine परमाणु कितना आएंगे, चार। अब इसमें अलग अलग टाइप के प्रॉब्लम और बन सकते हैं। सल्फर के कितना परमाणु, एक परमाणु होगा, ठीक है ना। OH ग्रुप कितने होते हैं, दो OH ग्रुप है। आपको ये पूछा कि बेंजीन रिंग कितनी है, तो आपके पास कितनी बेंजीन रिंग, दो बेंजीन रिंग आ जाएगी, ठीक है। तो इसका आंसर चार आ जाएगा, ठीक है बेटा। सिक्स वाला प्रॉब्लम है, out of the following how many artificial sweetener have the peptide linkage. Peptide linkage का मतलब क्या होगा, जिसमें C double bond O N H वाला ग्रुप प्रेजेंट हो, ठीक है। इसमें एक चीज ध्यान रखनी, बार्बिट्यूरिक एसिड जो है वो बेसिकली आपके पास आर्टिफिशियल स्वीटनर एजेंट नहीं होता है, ठीक है ना। और बाकियों में आपको स्ट्रक्चर से प्रॉब्लम को सॉल्व करना, ठीक है भाई। नेक्स्ट देखिए, based on VSEPR theory number of approximate 90 degree B R F B R F angles in B R F three, ठीक है ना, बी आर एफ फाइव। अगर आप बी आर एफ फाइव का स्ट्रक्चर बनाओगे ना बेटा, तो बी आर एफ फाइव का स्ट्रक्चर आपके पास कुछ इस तरीके से बनेगा, यहाँ पे एक तरह से लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसमें नंबर ऑफ 90 डिग्री एंगल्स कितने होंगे, अप्रोक्सीमेट, एग्जैक्ट नहीं, तो एक तो ये वाला हो गया एक, वन, फिर टू, थ्री एंड फोर, तो ये वाला हो गए, फिर फाइव, ये सिक्स, सेवन एंड एट, तो total number of F B R F angles जो होंगे वो कितने आएंगे, एट के बराबर, ठीक है भाई। नेक्स्ट चलिए अगला, based on VSEPR theory number of lone pairs on central atom, number of lone pair on central atom in XCF2। XCF2 का अगर आप स्ट्रक्चर बनाओगे तो लीनियर स्ट्रक्चर बनेगा, यहाँ पे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन आएंगे, ठीक है, यहाँ पे भी आएगा, ठीक है ना। यहाँ पे सेंट्रल एटम पे पूछा है तो सेंट्रल एटम पे कितना आ रहा है, तीन आ रहे हैं, तो number of lone pair on central atom तीन आएंगे। और अगर ये पूछता कि total number of lone pair in XCF2, तो इनके अंदर पूरे में आपको पूरा का कंसिडर करना पड़ता, तो पूरे में आपके पास तीन और तीन छह और तीन नौ आ जाते, तब उस कंडीशन में नौ आते। लेकिन यहाँ पे सेंट्रल एटम पे पूछा है तो सेंट्रल एटम पे जो आएगा वो कितना आएगा बड़ा, तीन आ जाएगा, ठीक है। आगे चलिए, यस, आपको क्या पूछा है, एक्स जेड फोर वाला स्ट्रक्चर बताना है, जिसके अंदर आपको स्ट्रक्चर जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, स्क्वायर प्लेनर शेप होना चाहिए। क्या होना चाहिए, स्क्वायर प्लेनर शेप, ठीक है ना। तो स्क्वायर प्लेनर शेप आपके पास एक्स सी एफ फोर का स्क्वायर प्लेनर शेप होगा, ठीक है ना। एस एफ फोर के स्ट्रक्चर की अगर बात करूँ तो एस एफ फोर का स्ट्रक्चर ये वाला होगा, सीसॉ स्ट्रक्चर होगा, ठीक है ना। एस एफ फोर का सीसॉ स्ट्रक्चर होगा तो ये वाला स्क्वायर प्लेनर नहीं होगा। अच्छा, B R F four minus की अगर बात करूँ तो बी आर एफ फोर है, ठीक है ना। तो एक बार देखते हैं बी आर एफ फोर में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, वन टू थ्री फोर, फोर तो ये हो गए, और फाइव सिक्स सेवन एंड एट। तो इसका मतलब आपके पास क्या होगा, B R F five minus का ये वाला स्ट्रक्चर होगा। तो इसमें भी आप ध्यान रखें एक तरह से स्क्वायर प्लेनर शेप बनेगा। फॉर्मूला इस तरीके का है। एस आई एफ फोर, ध्यान दें एस आई एफ फोर का जो स्ट्रक्चर बनेगा वो आपके पास क्या होगा, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होगा। कौन सा, टेट्राहेड्रल, ये वाला नहीं होगा, ठीक है ना। अच्छा, B F four minus, B F four minus का भी स्ट्रक्चर कौन सा बनेगा आपके पास, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर, ये भी नहीं होगा, ठीक है ना। आई एफ फोर माइनस, तो आई एफ फोर माइनस का भी स्ट्रक्चर इसी तरीके से होगा, बस इसमें बी आर की जगह आपके पास क्या आएगा, आई आ जाएगा, तो ये भी आपके पास स्क्वायर प्लेनर होगा। एस आई एफ सिक्स माइनस, तो ये तो फॉर्मूला ही इससे मैच नहीं कर रहा भाई, एक्स जेड फोर होना चाहिए, जबकि यहाँ पे एक्स जेड सिक्स टाइप का आ रहा है। और सी एफ फोर, और सी एफ फोर के स्ट्रक्चर की बात अगर बात करें तो इसका स्ट्रक्चर जो होगा वो बेसिकली आपके पास कौन सा होगा, टेट्राहेड्रल। तो आपके पास कौन होगा, एक तो ये वाला, एक ये वाला, ये वाला, तो इसका आंसर जो होगा बेटा कितना आएगा, थर्ड वाला आंसर, तीन आंसर आ जाएंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलिए टेंथ क्वेश्चन, प्रॉब्लम क्या कह रहा है, An ionic compound is stable between the positive and negative. How many times the strength of ionic bond affected by doubling the charge on A? A पे चार्ज बढ़ा रहे हो और रेडियस हाफ कर रहे हो, तो देखो अट्रैक्टिव फोर्स जो होता है वो directly proportional to Q one Q two divide by R square, ठीक है ना। अब क्यू वन पर्टिकुलर एक पे चार्ज और बी पे चार्ज क्यू टू मान लेता हूं। अब इन्होंने क्या किया, इसको डबल कर लिया ए की चार्ज को, इसको तो डबल कर लिया टू क्यू कर लिया, ठीक है ना। जब इसकी रेडियस को क्या कर लिया, हाफ कर लिया, हाफ का मतलब एक तरह से one by two R by two कर लिया का स्क्वायर, तो आर बाई टू का स्क्वायर होगा तो ये टू का स्क्वायर कितना होगा, फोर, फोर ऊपर जाएगा तो टू तो ऊपर था ही, टू इंटू फोर कितना होगा, एट टाइम्स। तो मतलब यहाँ पे जो अट्रैक्टिव फोर्स जो होगा वो कितने टाइम्स हो जाएगा, एट टाइम्स हो जाएगा, ठीक है भाई। नेक्स्ट चलिए eleventh problem, how many P pi D pi bond. देखो C L O three minus के स्ट्रक्चर की अगर बात करूँ ना तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से आएगा, डबल बॉन्ड यहाँ पे एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड आएगा, यहाँ पे भी कोऑर्डिनेट बॉन्ड आएगा, एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन आएगा, ठीक है। अब देखो उस कोऑर्डिनेट बॉन्ड को आप क्या कर सकते हो, डबल बॉन्ड की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो, क्योंकि Cl के पास क्या वैकेंट डी ऑर्बिटल है, और वैकेंट डी ऑर्बिटल हो उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, डबल बॉन्ड की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो। और डबल बॉन्ड की फॉर्म में कन्वर्ट करोगे तो यहाँ पे आपके पास ये वाले बॉन्ड जो होंगे वो क्या होगा, पी पाई डी पाई होगा, because of D vacant D orbital की वजह से ये वाला पाई बॉन्ड बना है। तो total number of P pi D pi bond जो आएंगे वो कितना आएंगे, C L O three minus में दो आ जाएंगे, कितना आएंगे बड़ा, दो, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट चलिए, calculate the difference in the number of protons of the largest element of the fourth period and the smallest element of the third period. अब यहां पे थोड़ा सा गौर करने की जरूरत है। तो लार्जेस्ट एलिमेंट होगा फोर्थ पीरियड का, ठीक है ना। तो देखो फर्स्ट पीरियड के अंदर टोटल एलिमेंट्स कितने होंगे, दो। सेकंड पीरियड की बात करूं, थर्ड पीरियड की बात करूं और फोर्थ पीरियड की बात करूं, ठीक है ना। फर्स्ट पीरियड के अंदर टोटल एलिमेंट होंगे दो, सेकंड पीरियड के अंदर कितने होंगे एट, थर्ड के अंदर भी एट और फोर्थ के अंदर कितने होंगे एटीन, ठीक है ना। अब देखो आपको लार्जेस्ट एलिमेंट किसका पूछा है, फोर्थ, ठीक है ना। और लार्जेस्ट एलिमेंट मतलब जिसकी साइज सबसे लार्ज हो, और सबसे ज्यादा लार्ज साइज जो होगी वो आपके पास क्या होगी, नोबल गैस, क्योंकि एक पर्टिकुलर पीरियड के अंदर नोबल गैस की साइज को सबसे ज्यादा लार्ज माना जाता है, क्योंकि उसमें वैन डर वाल रेडियस कंसिडर की जाती है। तो फोर्थ पीरियड के अंदर अगर हम बात करें तो फोर्थ पीरियड में आते आते टू और एट कितना होगा, एटीन, टू और एट टेन, टेन और एट एटीन, एटीन और एट कितना होगा थर्टी सिक्स। तो लार्जेस्ट जो आएगा इसकी जेड की वैल्यू जो आएगी वो थर्टी सिक्स के बराबर आ जाएगी, मतलब नोबल गैस होगी वो, ठीक है ना। अब आपको पूछा क्या गया है कि smallest element in the third period, word पे गौर करना, smallest element in third period, smallest element in third period का मतलब ये हुआ कि जब आप लेफ्ट टू राइट जाते हो तो साइज क्या होती है, डिक्रीज होती है। तो स्मॉलेस्ट एलिमेंट जो होगा वो कौन सा होगा, हेलोजन होगा। कौन सा होगा, हेलोजन, ठीक है ना। अब हेलोजन जो होगा, थर्ड पीरियड की बात करें तो थर्ड पीरियड तो ये होगा, टोटल एलिमेंट यहाँ पे कितना हो गया दस और ये कितना होगा अठारह, अठारह वाला तो नोबल गैस हो जाएगा अठारह नंबर वाला, और उससे पहले जस्ट क्या होगा सेवनटीन होगा, और सेवनटीन वाला जो होगा वो बेसिकली आपके पास क्या होगा, हेलोजन होगा। और हेलोजन की साइज यहाँ पे थर्ड पीरियड में सबसे स्मॉलेस्ट होगी, क्योंकि लेफ्ट टू राइट जाने पे साइज डिक्रीज होती है। और जबकि लार्जेस्ट किसकी कंसिडर करोगे आप, नोबल गैस की कंसिडर करोगे, क्योंकि नोबल गैस के अंदर वंडरवाल रेडियस कंसिडर की जाती है। तो यहाँ पे आपके पास क्या आएगा सेवनटीन। अब आपको जेड का मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन ही तो हुआ, तो यहाँ पे thirteen minus thirty six minus seventeen करो, तो थर्टी सिक्स माइनस सेवनटीन करोगे ना तो इसकी वैल्यू आपके पास कितनी आएगी नाइनटीन। तो इसका आंसर जो होगा बेटा कितना आएगा नाइनटीन के बराबर आ जाएगा, नाइनटीन आंसर आ जाएगा, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं, find the number of amphoteric oxide. तो आपको एक शॉर्ट जिंगल में आपको पता है जनाबे अली ने बेकार गया पंजाबी सॉन्ग, ठीक है ना। तो उसके हिसाब से A L two O three होता है, पी बी टू होता है और आपके पास जेड एन होता है, जबकि एन आई ओ नहीं होगा, B two O three acidic होगा, एम जी ओ बेसिक होगा, ठीक है ना। तो कुल मिला के बात यह है कि यहाँ पे तीन जो, जो भी लिस्टेड दे रखे हैं इसमें तीन एलि, तीन ऑक्साइड जो है वो क्या है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड है। तो इसका आंसर कौन सा है बेटा, थर्ड आ जाएगा, ठीक है। चलो थैंक यू वेरी मच.